हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? लास्ट क्लास में हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन किए थे और ईओक्यू और ऑर्डर लेवल, इसके मोस्ट ऑफ the sums हमारे खत्म हो गए थे। मैंने आपको लास्ट क्लास में बोला था कि नेक्स्ट क्लास से हम लोग ना जो छोटे-छोटे वाले टॉपिक्स हैं वो स्टार्ट करेंगे। तो अब कुछ छोटे-छोटे से पॉइंट हैं जो बहुत सिंपल सिंपल सा कॉन्सेप्ट है और उसके अंदर कोई ऐसा दिमाग लगाने वाला काम नहीं है। मतलब जैसे ऑर्डर लेवल में कुछ टेक्निकल पॉइंट्स मिल गए या ईओक्यू में मिल गए, कभी परचेज दे दी, कंजम्पशन दे दी, इस तरीके की चीजें, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सीधे क्वेश्चन है फ्लैट, यानी ये क्वेश्चन जो डिजाइन होता है एग्जाम में बिल्कुल कॉपी पेस्ट आ जाता है, बहुत ही ज्यादा आसान, बहुत ही ज्यादा आसान होता है ये, और इसके अंदर कोई दिमाग लगाने वाला कोई खास काम नहीं होता। बिल्कुल सिंपल सोवर से कंसेप्ट है और लिमिटेड से कंसेप्ट हैं। हम वन बाई वन आज उनको स्टार्ट करने वाले हैं जो डिफरेंट टाइप के जितने भी हमारे क्वेश्चन हैं। अच्छा, क्वेश्चन कैसे मिलेंगे? एक एक दो दो क्वेश्चन ही मिलेगा, तो हर टाइप का एक एक दो दो क्वेश्चन। अब इसके अंदर होगा क्या कि जैसे एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन किया, सिमिलर उसका पीवाईक्यू जो आया वो देखा, फिर अगला क्वेश्चन, अगला कंसेप्ट, कंसेप्ट भी बिल्कुल ऐसे छोटा छोटा, बिल्कुल बच्चा बच्चा कंसेप्ट वो हमें करना है और हमारा मटेरियल चैप्टर का काम हो जाएगा। लेकिन वो टॉपिक्स अच्छे खासे हैं तो ये भी हमारा थोड़ा बहुत टाइम तो लेंगे लेंगे, ठीक है जी। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं रिमेनिंग कंसेप्ट से, रिमेनिंग टॉपिक से किस किस तरीके के हमारे पास क्वेश्चंस आ सकते हैं। आ जाइए, एक हमारे पास है B Q twenty three, page number one point one four, सीधे निकालिएगा, बहुत आसान है। आ जाइए, B Q twenty three, page number one point one four, B Q twenty three, देखिएगा। अब टॉपिक है most economical purchase level, most economical purchase level बहुत फेमस टॉपिक है, एग्जाम में आता रहता है। स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है ये जो आपके सामने है, एग्जाम में भी कॉपी पेस्ट क्वेश्चन ही आपको मिलेगा। बस क्या करेगा, फिगर्स को जैसे 500 यहाँ लिखा है ना, तो इसको 5000 कर देगा या इसको 50 कर देगा, बस यही करता है, इसके अलावा कुछ नहीं। सिमिलर क्वेश्चन कॉपी पेस्ट आपको नजर आएगा। इस क्वेश्चन के अंदर होगा क्या, जैसे आपने अभी ईओक्यू वाले और ऑर्डर लेवल वाले जितने भी क्वेश्चंस किए थे, वहां पर क्या था, जैसे ईओक्यू में था ना कि अगर आपको क्वांटिटी डिस्काउंट मिले तो आप ऑफर एक्सेप्ट करोगे या नहीं करोगे। यहां पर इन्होंने क्या कर रखा है, एक प्राइस लिस्ट दी हुई है क्वांटिटी डिस्काउंट की। तो इन्होंने ऐसा कह दिया कि अगर आप 500 यूनिट्स लोगे तो हम आपको 10% ऑफ देंगे। अगर आप 600 यूनिट्स लोगे तो 20% ऑफ देंगे। अगर आप 700 यूनिट्स लोगे तो 30% ऑफ देंगे। ऐसे पूरी प्राइस लिस्ट दी हुई है। तो खूब सारी प्राइस लिस्ट हैं, खूब सारे डिस्काउंट रेट हैं। हमें उसमें करना क्या है, बहुत सिंपल तरीके से परचेज कॉस्ट निकालनी है, ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट, जो सबसे सस्ता बैठेगा उसे हम अडॉप्ट कर लेंगे। तो बहुत ही आसान, बहुत ही ज्यादा आसान, इसकी वेटेज ज्यादा नहीं है, 5 मार्क्स से ऊपर ये नहीं आएगा। ठीक है, पढ़ते हैं B Q twenty three. The purchase department of your organisation has received an offer of quantity discount. Quantity discount का हमारे पास ऑफर आया है on its orders of material as under price per ton twelve hundred rupees per ton price लगेगा। अगर आपका जो ऑर्डर है, जो आरओक्यू है, वो लेस देन 500 है, यानी आपका जो आरओक्यू रेंज है, आरओक्यू रेंज लिखता हूं मैं यहां पर, आपकी जो आरओक्यू रेंज है वो 1 टन से लेकर 499 टन तक कुछ भी है। 500 से अगर आप, आपका ऑर्डर कम है तो 400 है, 300 है, 200 है, 150 है, कोई भी ऑर्डर साइज है तो आपको 1200 पर टन के रेट से हम लोग प्राइस लगाएंगे। ठीक है, लेकिन अगर आपका ऑर्डर साइज 500 या उससे ज्यादा लेकिन 1000 से कम है, यानी 500 से लेकर 999 तक अगर आपका ऑर्डर साइज है, जैसे आप 500 टन का ऑर्डर दे रहे हो या 600, 700, 800, 900, 999, तो आपको प्राइस 1180 लगेगा, 20 रुपीज आपको पर टन की डिस्काउंट मिल रही है यहाँ पर। ठीक है, फिर कह रहे हैं अगर आपका 2000 and less than, sorry 1000 and less than 2000 है, यानी 1000 से लेकर 1999 तक अगर आप हो, 1000, 1500, 1800, 1900, 1999 टन तक का आपका अगर आरओक्यू है तो आपको 1160 का प्राइस लगेगा। फिर कह रहे हैं अगर आप 2000 से लेकर 2999 टन तक का कोई आरओक्यू मेंटेन करते हो तो 1140 लगेगा। अब अगर आपने 3000 अबव दिया, 3000 अबव, तो आपको 3000 एंड अबव, ये सिंपल है, 3000 से ऊपर कुछ भी, 3000 एंड अबव, तो आपको हमारा 1120 का रेट लगेगा। तो अब जरा ये देखिए, ये अलग टाइप का क्वेश्चन हो गया। आप मुझे बताइए, जब हमारे पास ईओक्यू वाले क्वेश्चन होते थे तो उसमें क्या होता था कि आपको ईओक्यू सेलेक्ट करना होता था और उसके बाद में आपके सामने क्या सिचुएशन आती थी कि अब अगर कोई हमें डिस्काउंट दे रहा है, मान लो 5% डिस्काउंट, तो हम स्टेटमेंट ऑफ इवैल्यूएशन बनाते थे। उसमें हम क्या करते थे, ईओक्यू और डिस्काउंट ऑफर दोनों की परचेज कॉस्ट लेते थे, ऑर्डरिंग कॉस्ट लेते थे, कैरिंग कॉस्ट लेते थे और जो टोटल आता था उसे कंपेयर कर लेते थे किसका कम है। अगर डिस्काउंट वाले का कम है तो discount offer accept, otherwise reject. अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ईओक्यू का डिस्काउंट से कंपैरिजन नहीं है, बल्कि खूब सारे डिस्काउंटेड रेट हैं कि भाई ये रेट पड़ेगा, ये रेट पड़ेगा। अब हमारे पास सिचुएशन क्या है, अगर हम ज्यादा क्वांटिटी एक बार में ऑर्डर दे देंगे तो हमारी स्टोरेज कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट बढ़ जाएगी, और अगर हम कम क्वांटिटी का ऑर्डर देंगे तो हमें रेट महँगा पड़ रहा है, प्लस हमारे जो ऑर्डरिंग कॉस्ट है वो भी ज्यादा पड़ेगी। तो यहाँ पर हमें सिंपली कंपेयर करना है purchase cost, carrying cost, ordering cost, that's it, काम खत्म। ठीक है, आगे पढ़ते हैं क्या कह रहे हैं। कह रहे हैं the annual requirement for the material is five thousand tons. पूरे साल की जो रिक्वायरमेंट है वो हमारी फाइव थाउजेंड टन्स है। ओके, खरीदना हमें फाइव थाउजेंड टन है, वो टू हंड्रेड करके खरीदो, फाइव फाइव हंड्रेड करके खरीदो, थाउजेंड थाउजेंड कर कर, टू टू थाउजेंड कैसे ही खरीदो, फाइव थाउजेंड टोटल चाहिए। The delivery cost per order twelve hundred, तो ऑर्डरिंग कॉस्ट आ गई हमारे पास। And the stock holding cost is twenty percent of material cost per annum. Okay, you are required to calculate most economical purchase level. आपको सबसे इकोनॉमिकल परचेज लेवल जो हो वो निकालना है। ठीक है, इसके अंदर हमारे पास जरा देखिए कितने आपके पास ऑप्शन दिख रहे हैं, one two three four five, five option है हमारे पास। अब जरा देखिए किस तरीके से आपको इसे दिखाना होगा। बी क्यू ट्वेंटी थ्री प्रैक्टिकल वाले में करना है, कोई कंसेप्ट नहीं है। अब देखिए ये कैसा बिल्कुल छोटे छोटे क्वेश्चन मैंने कहा था ना, इस क्वेश्चन में कोई कंसेप्ट ही नहीं है, बस परचेज कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट को कंपेयर करो, जो सस्ता बैठे उसे अपना डन करके खत्म करेंगे एक तरफ। Statement showing most economical purchase level, ठीक है। अब देखो एक मिनट के लिए रुकना, दो तरीके से स्टेटमेंट बनाया जा सकता है। पाँच कॉलम लेने हैं आपको, तो ऐसे एक दो तीन चार पाँच, इसमें आर ओ क्यू रख देंगे अलग अलग, यहाँ परचेज कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट रख देंगे। ठीक है, दूसरा तरीका, स्टेटमेंट बनाने का कोई परफॉर्मा सेट नहीं होता, जैसे कंफर्टेबल होता है वैसे बनाया जाता है। दूसरा क्या तरीका है कि आप यहाँ पे ले लो परचेज, यहाँ पे ले लो आर ओ क्यू, यहाँ पे ले लो ऑर्डरिंग, यहाँ पे ले लो कैरिंग और यहाँ पे ले लो टोटल कॉस्ट। तो आर ओ क्यू एक दो तीन चार पांच, उनकी परचेज कॉस्ट, उनकी ऑर्डरिंग कॉस्ट, उनकी कैरिंग कॉस्ट, उनकी टोटल कॉस्ट, स्टेटमेंट बंद। समझ रहे हैं? किसी भी तरीके से बनाइए। हम लोगों को आदत कैसे है, हमें सबसे ज्यादा कंफर्टेबल कौन सा लगा था? हमें सबसे ज्यादा कंफर्टेबल लगा था कि हम परचेज, ऑर्डरिंग और कैरिंग ऊपर नीचे इस सीक्वेंस में लिखते हैं। तो हम यहाँ पर सैंपल आर ओ क्यू रखेंगे सामने की तरफ। तो यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। पर्टिकुलर्स, परचेज कॉस्ट, मैं यहां पर ब्रैकेट में लिखता जाऊंगा। परचेज कॉस्ट में हमें क्या लेना होगा, जो भी रेलिवेंट परचेज प्राइस है और कितने टन खरीदना है, फाइव थाउजेंड टन आपको खरीदना है, multiply by purchase price. Ordering cost A divided by R O Q multiply by O, और फिर carrying cost half of R O Q multiply by C. फिर लास्ट में हम लिख देंगे टोटल कॉस्ट। अच्छा, यहां पर फाइव दिए हुए हैं, एग्जाम में भी आपको फाइव ही मिलेंगे। अगर मान लो टेन दे दे टोटल कॉस्ट, अगर टेन दे दे, टेन अलग अलग ऑप्शंस, तो फिर ऐसे टेन लाइंस खींचने से बेटर है फिर लाइन आप इस तरीके से खींचते कि भाई आ, आपका यहां पर आपके फिर ऐसे कर देते, ये आर ओ क्यू आ गए, आर ओ क्यू फिर एक दो तीन ऐसे टेन भी आ जाएंगे, फिर परचेज कॉस्ट, फिर ऑर्डरिंग कॉस्ट, फिर कैरिंग कॉस्ट, फिर टोटल कॉस्ट। ठीक है, यहां पर मैं आपको किस तरीके से करवा रहा हूं, बुक में जो हमने दिया हुआ है ना इसका आंसर, आप जब बुक में देखेंगे इसका आंसर तो आपको नजर आएगा, देखिए इस तरीके से, यहां पर आर ओ क्यू दे दिया, यहां पर ऑर्डरिंग, कैरिंग, परचेज, यहां टोटल कॉस्ट। तो हमने इस तरीके से बना दिया, तो दोनों तरीके से आपको आना चाहिए। ओके ठीक है सर, तो ये हमारे पास आ गया ये, ठीक है जी। अब हमारे पास पांच अलग अलग ऑप्शन है। ठीक है, परचेज कॉस्ट की बात बताऊं मैं तो जो फर्स्ट ऑप्शन है आपके पास उसमें देखिए प्राइस कितना है। फर्स्ट ऑप्शन में आपके पास कितना प्राइस आपको लगेगा, इसे ऐसे ही बना लीजिए, ये तो बहुत अच्छे से आता है हमें। ऑर्डरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट खूब करा हुआ है सर, ये पहले भी तो करवा सकते थे बेटा, इतना आसान है कि सोचा कि जो मेन मेन चीजें पहले वो करवा दें। ये तो बहुत ही कहना चाहिए बहुत ही लड्डू गोपाल क्वेश्चन है, तो इसमें कुछ ऐसा खास था नहीं, तो इसलिए मैंने इसको रखा था कि पहले इंपॉर्टेंट वाला पूरा पोर्शन जो एग्जाम को पूरी तरीके से ग्रैब करता है उसको रखेंगे, फिर उसके बाद ये छोटे छोटे से पॉइंट इकट्ठे निपटा देंगे। ठीक है ना। अब जरा देखिए, हम चलते हैं, हमें ये पांच अलग अलग ऑप्शंस मिले हैं, one two three four five. पहले में प्राइस है ट्वेल्व हंड्रेड, दूसरे में इलेवन एटी, तीसरे में eleven sixty, then eleven forty, eleven twenty. ये हमारे पास अलग अलग प्राइस रहेंगे। तो अगर आप ऑप्शन वन में रहेंगे तो फाइव थाउजेंड टन और प्राइस रहेगा ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है। दूसरे में फाइव थाउजेंड टन्स और प्राइस रहेगा इलेवन एटी, Then five thousand tons और प्राइस रहेगा eleven sixty, then five thousand tons price रहेगा eleven forty, then five thousand tons and price रहेगा इलेवन ट्वेंटी, ठीक है ना। ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज गिराता जा रहा है। जब निकालना कितना, five thousand into twelve hundred, sixty lakh rupees ये आपकी परचेज कॉस्ट बैठेगी फर्स्ट ऑप्शन के अंदर। ऊपर जगह मैंने खाली छोड़ी है, उसका कुछ रीजन है। Fifty nine lakh, one one lakh reduce हो रही है, फिफ्टी एट लाख, फिफ्टी सेवन और फिफ्टी सिक्स, इस तरीके से आ जाएगा। डन, ओके। परचेज कॉस्ट आ गई, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल। ये जिंदगी आसान है, मस्त जिए, मस्त रहो, खुश रहो, बस खुश रहा करो, मस्त रहा करो जी, ठीक है, बिल्कुल सिंपल है। देखो जो लेक्चर्स हैं वो कंसिस्टेंसी के साथ ही देखते रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर बीच में कंसिस्टेंसी छोड़ोगे ना तो पिछला सब भूल जाओगे, तो चैप्टर की रिदम खराब हो जाती है। कभी भी एक चैप्टर स्टार्ट करो तो उसे पूरा खत्म करके कंसिस्टेंटली डेली एक एक क्लास, कई बच्चे डेली दो दो क्लास रहते हैं, कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं ट्वेंटी डेज में पूरा रेगुलर बैच पढ़ के खत्म, सुबह दोपहर शाम, इतना फास्ट नहीं करना चाहिए। आराम से दो क्लास, आप बिल्कुल कुछ और नहीं पढ़ रहे तो तीन लेक्चर बहुत हैं, इससे ज्यादा नहीं, तो दो से तीन लेक्चर, इससे ऊपर नहीं, वरना जनरली अपना फिक्स कर लो। बाकी तो डिपेंड करता है कि आपका अटेम्प्ट कितनी दूर है, आपके पास टाइम कितना बचा है, वरना सबसे बढ़िया रहता है एक लेक्चर डेली का देखते रहो। बच्चों को मजा इतना आता है कॉस्टिंग में, वो दो दो लेक्चर देखते हैं जनरली, तो कोई दिक्कत नहीं है, दो लेक्चर भी कोई इशू नहीं है, पर कंसिस्टेंसी के साथ। ऐसा नहीं कि बीच में पांच दिन छुट्टी मार ली, दस दिन छुट्टी मार ली, तो फिर चैप्टर बिखर जाएगा। एक चैप्टर पूरा करने के बाद में फिर चाहे आप एक दिन का ब्रेक ले लो, कोई इशू नहीं है कि भाई एक चैप्टर पूरा करा फिर एक दिन की छुट्टी कर ली, फिर दूसरा चैप्टर चालू करेंगे, कोई इशू नहीं है उसमें एक परसेंट भी, लेकिन एक चैप्टर एक बार में पूरा खत्म करने के बाद, वरना रिदम टूटती है। ठीक है, अब भाई हमें निकालनी है ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट। ऑर्डरिंग कॉस्ट के लिए मेरे पास है five thousand ton divided by R O Q. अब आर ओ क्यू क्या लें, आइए जरा देखते हैं। आर ओ क्यू ये देखिए, ये हमारे सामने क्वेश्चन है। अब आप मुझे बताइए कि जो मेरे को ऑर्डर देना है वो वन टन से लेकर 499 टन तक कुछ भी देना है। तो अब आरओक्यू में क्या लूं, अब बताइए। यहां पे मैं आरओक्यू वन टन भी ले सकता हूं, हंड्रेड टन भी ले सकता हूं, टू हंड्रेड टन भी, three hundred, four hundred, four hundred fifty, four ninety nine, कुछ भी ले सकते हैं। कुछ बच्चे कहते हैं सर एक काम करो, एवरेज निकाल लो इसका, one plus four ninety nine divided by two, तो टू फिफ्टी टन का आरओक्यू ले लो, ठीक है। इसका मतलब अलग अलग बच्चा अलग अलग आरओक्यू ले सकता है। हमें सब पर नंबर मिलेंगे, आप इसमें से कोई भी एक आरओक्यू ले लो, इसको बोलते हैं सैंपल लेना, इसको बोलते हैं सैंपलिंग। तो हमें लेना है सैंपल आरओक्यू। सैंपलिंग के अंदर क्या होता है कि एक जब बहुत बड़ी रेंज होती है ना, उस रेंज में से कुछ भी उठा लो एक, ठीक है। तो आईसीएआई ने इसे जिस तरीके से किया, आप कुछ भी सैंपल आरओक्यू लेके क्वेश्चन करोगे आपको पूरे नंबर एग्जाम में मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं एक परसेंट भी। पर आईसीएआई ने इसके सैंपल लेने का एक पैटर्न सेट किया है। अब मुझे बताइए, एग्जाम में ये क्वेश्चन आ गया, सेम क्वेश्चन, उसका आंसर आप करके आओगे तो आप क्या चाहते हो, सजेस्टेड आंसर जो आईसीएआई का आए उससे मैच करे या फिर उससे मैच ना करे लेकिन ठीक हो। तो अब जो एग्जामिनर है, एग्जामिनर के पास इंस्ट्रक्शन है कि भाई कोई भी आरओक्यू लेके बच्चा कर रहा है अगर सैंपलिंग तो उसको नंबर दे दो, लेकिन सारे एग्जामिनर तो ऐसे स्मार्ट नहीं होते। तो हमें एक बात दिमाग में रखनी है कि हमारा आंसर आईसीएआई के आंसर से जितना ज्यादा मैच होगा हम उतने नंबर्स के करीब होंगे। कई बार ऐसा होता है कि आईसीएआई के आंसर और आपके आंसर में हल्का फुल्का डिफरेंस आ जाए एजम्पशन की वजह से या डेसिमल की वजह से, उसमें नंबर मिलते हैं पूरे, कोई दिक्कत नहीं है। पर फिर भी हम तो ये कोशिश करेंगे ना कि हमारा एक्यूरेट मैच करे। तो एक्यूरेट मैच करने के लिए आईसीएआई ने सैंपलिंग आरओक्यू की, उसने क्या किया, बोले जो सबसे पहला है, जो सबसे पहली रेंज है वन से लेकर 499 टन तक कुछ भी ऑर्डर दो, तो बताओ ट्रक में एक टन रख के तो मंगवाओगे नहीं, वन टन क्वांटिटी बहुत कम है। ऐसी सिचुएशन में 5000 चक्कर लगेंगे ट्रक के, एक एक टन लेकर आएगा तो एक टन तो कोई भी ऑर्डर नहीं देगा। जब एनुअली 5000 टन है आपका तो वन टन तो नहीं मंगवाओगे, तो इसका मतलब ज्यादा मंगवाओगे। बोले तो एक काम करो आप, जो फर्स्ट वाला है ना, फर्स्ट वाला ऑफर जहां पर 1200 प्राइस है, वहां पर हाईएस्ट राउंड ऑफ फिगर रखो। फर्स्ट वाले में हाईएस्ट राउंड ऑफ, बताइए हाईएस्ट राउंड ऑफ आपका कितना बैठेगा? हाईएस्ट राउंड ऑफ है 400। तो हम पहले वाले में लेंगे जो हमारा हाईएस्ट राउंड ऑफ होगा, ठीक है। अब आप बताओ अगर पहले वाला होता 700, लेस देन 700, तो रेंज होती 1 टू 699। ऐसी सिचुएशन में हम क्या लेते हैं आरओक्यू, सैंपल आरओक्यू 600, क्योंकि हाईएस्ट राउंड ऑफ 600 बैठता है यहां पर, ठीक है, ओके। तो हमें पहले वाला लेना है हाईएस्ट राउंड ऑफ, उसके बाद वाले जितने भी हैं उसमें लेना है लोएस्ट राउंड ऑफ।
अब बताइए इसके बाद वाले जितने भी हैं उसमें लोएस्ट राउंड ऑफ, उसके पीछे लॉजिक भी है। लॉजिक क्या है, आप एक बात बताओ, आप 500 टन लो या 999 टन लो, आपको प्राइस 1180 ही लगेगा। तो बताइए फिर हम 999, 999 टन क्यों लें, फिर हम 500 लेंगे ना। आपको कोई कहे दो जीन्स खरीदो तो एक जीन्स फ्री मिलेगी, तीन जीन्स खरीदो तो भी एक जीन्स फ्री मिलेगी, तो मुझे बताइए ऑफर अवेल करना है अगर, तो मैं तीन जीन्स क्यों खरीदूंगा, जब मेरे को दो पे ही ऑफर मिल रहा है मैं तीन क्यों खरीदूं? बात समझ रहे हैं आप? तो जैसे ही ऑफर अवेल होगा हम उस फिगर को उठाएंगे। तो ऑफर अवेल कितने पे हो जाएगा, 500 से 999 तक सब पे ऑफर है। तो लोएस्ट ऑफर कहां मिल गया आपको, 500 पे, तो 500 से ऊपर जाने की जरूरत ही नहीं है, ऑफर यहीं पे मिल गया। ऐसे ही सेम बताइए अगले में ऑफर कितनी क्वांटिटी पर मिल जाएगा आपको, अगली में आपको ऑफर मिल जाएगा 1000 से 1999 तक, 1000 पे ही मिल जाएगा। तो यहां पर 500, उसके बाद वाले में सैंपल 1000, उससे बाद वाले में बताइए लोएस्ट कितना आएगा, 2000, उसके आगे वाले में लोएस्ट 3000। जब मुझे 3000 एंड अबव पे ऑफर मिल रहा है, यानी मैं 3000 टन मंगवाऊं या मैं 5000 टन मंगवाऊं, ऑफर प्राइस सेम है 1120, तो मैं क्यों 5000 टन मंगवाऊंगा, मेरे स्टोर में बिना बात के मैं सामान क्यों भरूंगा, अपने पैसे को क्यों ब्लॉक करूंगा। तो ऑफर जहां मिलता है लोएस्ट फिगर पे, वहां पे स्टॉक आप कर देंगे, वो आपका आरओक्यू हो जाएगा। और फर्स्ट वाले में क्यों नहीं ले रहे सर, फर्स्ट वाले में भी तो लो, एक टन मंगवाई है 499 टन, तो हम तो 1 टन मंगवाएंगे। बेटा अगर 1 टन मंगवाओगे ना तो चक्कर कितने लगेंगे, 5000 चक्कर लगेंगे, 5000 टन मंगवाना है। तो फर्स्ट वाले के लिए क्या करना है, हाईएस्ट राउंड ऑफ, और बाकी सबके लिए लोएस्ट राउंड ऑफ। पहले इस चीज को हम समझेंगे, उसके बाद में आगे बढ़ेंगे। ये लो, अब अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन इसी में कुछ करना नहीं है आपको, आपको बताना है ऑर्डर साइज क्या लेंगे। जीरो से 49 पर कोई डिस्काउंट नहीं मिल रही है आपको, ठीक है। तो मुझे बताओ जीरो से 49 पर कोई डिस्काउंट नहीं है, तो पहले वाले का क्या लूंगा, हाईएस्ट राउंड ऑफ 40 लूंगा। इसके बाद में 50 से 99, तो बताइए 50 ले लूंगा, 100 से 199, 100, 200 एंड अबव तो 200, इस तरीके से चलेगा। तो पहले में हाईएस्ट राउंड ऑफ और बाकी में जो भी आपकी बाउंड्री फिगर है, स्टार्टिंग फिगर है, उसी को हम उठा लेंगे। ओके, ये आईसीआई का सैंपल आरओक्यू लेने का तरीका है। अच्छा, सैंपल आरओक्यू आपने कैसे लिया है, कुछ नहीं बताना आईसीआई को, सीधे जाना है और सैंपल आरओक्यू अपने लिख देने हैं। तो हमारा पहले वाले में आरओक्यू क्या रहेगा, 400, दूसरे वाले में आरओक्यू आपका रहेगा 500, थर्ड में R O Q one thousand, then R O Q two thousand, then R O Q three thousand. समझ रहे हैं किस तरीके से लेना है सैंपल? कायदे में तो वन से लेकर फोर नाइनटी नाइन तक कुछ भी लो, सब पे नंबर मिलेंगे, लेकिन हमें एग्जैक्ट मैच करवाना है तो हम इस पैटर्न को फॉलो करेंगे। क्लैरिकल वर्क है ये, कोई दिमाग लगाने वाला काम नहीं, क्लैरिकल वर्क है, ठीक है जी। अब फाइव थाउजेंड टन मंगवाना है, डिवाइड बाई फोर हंड्रेड, कितने ऑर्डर्स हुए? Five thousand divide by four hundred, twelve point five हुए। तो हम ऑर्डर कितने लेंगे? थर्टीन ऑर्डर्स, मल्टीप्लाई बाई एक ऑर्डर की कॉस्ट है ट्वेल्व हंड्रेड, एक ऑर्डरिंग कॉस्ट है आपकी, ordering cost, ordering cost twelve hundred, ठीक है। Five thousand divided by five hundred, ten orders हो गए, ठीक है, टेन ऑर्डर्स में कोई दिक्कत नहीं है, multiply by twelve hundred, five thousand ton divided by one thousand, five orders हो गए, कोई दिक्कत नहीं है, राउंड ऑफ है, मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व हंड्रेड। यहाँ पर five thousand divided by two thousand, two point five order हुआ, राउंड ऑफ करेंगे, कितने ऑर्डर कर देंगे इसको? Three orders, multiply by twelve hundred. Orders हमेशा पॉजिटिव राउंड ऑफ होते हैं। देखो बाकी सारी चीजों में क्या रहता है हमारे पास, बाकी सारी चीजों में रहता है हमारे पास कि अगर कुछ भी समथिंग जैसे एक्स एक्स पॉइंट अगर फोर है तो लोएस्ट लोअर साइड में जाएंगे। जैसे कि मान लो नाइनटी नाइन पॉइंट फोर है तो राउंड ऑफ करना है तो क्या करेंगे, नाइनटी नाइन पॉइंट फोर है तो नाइनटी नाइन करेंगे राउंड ऑफ, और नाइनटी नाइन पॉइंट फाइव या अबव है तो फिर क्या करेंगे, हंड्रेड कर देंगे उसको। लेकिन नंबर ऑफ ऑर्डर्स में हमेशा ध्यान रखना है, पॉजिटिव राउंड ऑफ करना है, क्योंकि हमारे पास फाइव थाउजेंड यूनिट आनी है, टू टू थाउजेंड करके मंगवा रहे हैं, तो टू थाउजेंड मंगवाई, फिर टू थाउजेंड मंगवाई, उसके बाद में फिर एक और ऑर्डर देना ही पड़ेगा, तो ऑर्डर पूरे करने पड़ेंगे हमेशा आपको, तो थ्री ऑर्डर करने पड़ेंगे वरना सामान ही नहीं आ पाएगा। तो नंबर ऑफ ऑर्डर्स हमेशा ही पॉजिटिव राउंड ऑफ किए जाएंगे। अब जैसे थ्री थाउजेंड यूनिट मंगवा रहे हो तो आपको दो ऑर्डर ही देने पड़ेंगे फाइव थाउजेंड के लिए, पहले थ्री थाउजेंड फिर three thousand, one thousand closing stock में पड़ा रहेगा आपका। Okay, five thousand divide by three thousand, one point six seven और two orders multiply by twelve hundred, बहुत ही बढ़िया, निकाल लीजिए।
15,600 और ये हो गया 12,000, ये हो गया 6,000, ये हो गया इसका भाई का 3,600 और इसका हो गया 2,400। नोट कर लीजिए, बहुत ही ज्यादा आसान है, ठीक है। अब कैरिंग कॉस्ट निकालनी है। हमारी जो होल्डिंग कॉस्ट इन्होंने दी है वो दी है 20% ऑफ MATERIAL COST। Carrying cost है 20% ऑफ MATERIAL COST। आ जाओ, इसको ब्लैक पेन से लिख देता हूं मैं, जिससे बिल्कुल क्लियर अलग दिख जाए आपको। Half of R O Q multiply by 20% of price क्या लगा रहा है 1200। हाफ ऑफ आर ओ क्यू और 20% ऑफ अब प्राइस लगा रहा है 1180। हाफ ऑफ आर ओ क्यू price लगा रहा है आपको 20% ऑफ 1160। हाफ ऑफ आर ओ क्यू price लगा रहा है 20% ऑफ 1140 and half of R O Q और प्राइस लगा रहा है 20% ऑफ 1120। ठीक है, 400 divide by 2 multiply by 1200 into 20%, 48,000, 48,000, 500 divide by 2 multiply by 1180 into 20%, 59,000 दूसरे का, one lakh sixteen thousand, two lakh twenty eight thousand, three lakh thirty six thousand. ये इनकी सबकी आपके पास परचेज कॉस्ट भी आ गई, ऑर्डरिंग कॉस्ट भी आ गई और कैरिंग कॉस्ट भी आ गई। अब इनका टोटल करके देखना है कि सबसे सस्ता कौन सा बैठ रहा है। बहुत सिंपल है, बहुत आसान।
इस क्वेश्चन के अंदर बस ये बात थी कि एक बार अगर करके देखा हुआ होता तो फिर कोई भी दिक्कत नहीं थी, बस एक बार करके देखना था, एक बार हो गया। अब एग्जाम में कभी भी आ जाए तो हम खटैक से इसको कर देंगे। तो क्या सर ये एग्जाम में आता है? बेटा खूब आता है एग्जाम में, ये खूब पूछा जाता है। ये एग्जामिनर का बहुत one of the favourite question है कि सर ये तो बहुत ही आसान है। यस बेटा, ये बहुत ही ज्यादा आसान है। पहले वाले का हुआ बच्चों sixty lakh sixty three thousand six hundred, okay. दूसरे वाले का fifty nine thousand, twelve thousand, fifty nine thousand, fifty nine lakh plus twelve thousand plus fifty nine thousand, fifty nine lakh seventy one thousand, okay. Fifty eight, six thousand, one lakh sixteen thousand, fifty nine lakh twenty two thousand, okay. Fifty seven, thirty six hundred, two twenty eight, fifty nine lakh thirty one thousand six hundred, fifty six, twenty four, three thirty six, fifty nine lakh thirty eight thousand four hundred. ठीक है, सेम आ रहा होगा सबका, नॉर्मल है बिल्कुल, ओके। अब कुछ नहीं करना, हमने ये सैंपल ले लिए थे 400, 500, 1000, 2000, 3000। क्या एग्जामिनर को बताने हमने सैंपल कैसे लिए? नो, पता है एग्जामिनर को, उन्हें मालूम है हर रेंज से एक सैंपल उठाना है। ओके, ये हमने purchase cost, ordering cost, carrying cost निकाल ली इनकी, इनके टोटल हमारे पास आ गए। अब मुझे बताइए सबसे सस्ता कौन सा बैठ रहा है, सबसे कम कॉस्ट कौन सी है? सबसे कम कॉस्ट मुझे दिख रही है 5922, जबकि हमारा आरओक्यू 1000 है। तो क्वेश्चन ने हमसे पूछा था मोस्ट इकोनॉमिकल परचेज लेवल क्या है, तो most economical purchase level 1000 units हैं। आ जाइए लिखते हैं, नोट, ऑप्टिमम ऑर्डर क्वांटिटी और ऑप्टिमम परचेज लेवल is one thousand units having lowest total cost. देखिए अभी तो हम लोगों ने फर्स्ट टाइम किया है सीखते हुए, तो सीखते हुए किया है तो हमने आराम आराम से समझा है, वरना एक बात बताइए, पाँच चीजों की परचेज कॉस्ट, ऑर्डरिंग और कैरिंग जोड़ने में कितनी देर लगी? हर चीज के लिए एक मिनट मान लो, तो फाइव मिनट्स का ये टोटल क्वेश्चन है, maximum to maximum seven to eight minute जा सकता है और फाइव मार्क्स में आता है, और इसमें कोई दिमाग लगाने वाला काम नहीं, क्लियर है। पहला लोएस्ट लो, फिर हाईएस्ट वाले लो और टोटल कॉस्ट निकालो और बात खत्म हो गई। स्टडी मैट के अंदर सिमिलर एक और क्वेश्चन है, वहाँ पर इन्होंने कैरिंग कॉस्ट को फिक्स किया, ये नोट हो गया होगा सभी का। B Q twenty four same question है बिल्कुल, बस एक दो चीजों में हल्का सा छेड़खानी की, कोई दिक्कत नहीं, इसे भी करेंगे हम लोग। फिर पास्ट ईयर के क्वेश्चन देखेंगे, वहाँ पर भी आए हुए हैं, वहाँ के दो क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में दे दूँगा। आ जाइए, the cost of a single bearing with no discount is rupees thirty. तो अभी जो प्राइस है वो थर्टी रुपीज है चीज का, ठीक है। Annual demand is two fifty units, पूरे साल में हमें टू फिफ्टी यूनिट्स परचेज करनी है, okay. Ordering cost is rupees twenty per order and annual inventory carrying cost is rupees four per unit. Carrying cost इन्होंने सीधे बता दिया फोर रुपीज है, ओके। इन्होंने रेट नहीं दिया, मैं आपको बताता हूँ, जब भी कैरिंग कॉस्ट वेरिएबल होगी तो पता है कैसे देगा, ऐसे देगा ten percent of material cost. अब क्या होगा, जब मटेरियल ट्वेंटी रुपीज का है तो टू रुपीज हो गई, मटेरियल थर्टी का हुआ तो वो थ्री रुपीज हो गई, तो बदलती रहेगी जब परसेंटेज में दी जाती है। दूसरा तरीका एग्जामिनर क्या करता है, ये कौन सी नेचर हुई, ये जो टेन परसेंट है, ten percent of material cost, twenty का थर्टी का, ये हुई इंटरेस्ट वाला पोर्शन कि भाई इंटरेस्ट लग रहा है, तो ट्वेंटी रुपीज इन्वेस्टमेंट है तो टू रुपीज का इंटरेस्ट, थर्टी रुपीज इन्वेस्टमेंट है तो थ्री रुपीज का इंटरेस्ट लग जाएगा, ठीक है। दूसरा तरीका क्या होता है, एग्जामिनर क्या करता है, कैरिंग कॉस्ट के आगे लिख देता है जैसे फोर रुपीज पर यूनिट। ये होती है स्टोरेज कॉस्ट, इसमें इंटरेस्ट नहीं होता बेसिकली, ये फिक्स मान के ये चलते हैं। इसके अंदर क्या सीन रहेगा कि ये हमारा स्टोर है, स्टोर के अंदर के जो खर्चे हैं, जैसे रेंट है मान लो फोर थाउजेंड रेंट है, ठीक है, और सुपरवाइजर है, जो भी हमारा स्टोर कीपर है उसकी सैलरी, लाइट वगैरह सब फोर थाउजेंड रुपीज है, ओके। अब इस स्टोर में मान लो वन थाउजेंड यूनिट्स हमारी रखी जाती हैं, तो बताइए वन थाउजेंड यूनिट रखी, फोर थाउजेंड के खर्चे हैं, तो अब बताइए पर यूनिट खर्चा कितना हो गया, फोर रुपीज। अब ये जो वन थाउजेंड यूनिट है, आराम से समझना, स्टोर में वन थाउजेंड यूनिट्स रखी रहती हैं on an average, four thousand rupees हमारे स्टोर का एक्सपेंस है, तो पर यूनिट खर्चा कितना हो गया, फोर रुपीज हो गया। अब ये जो यूनिट है ये आपने वन लाख में खरीदी, टू लाख में खरीदी, फाइव लाख में खरीदी, कोई फर्क नहीं पड़ता। पर यूनिट खर्चा तो फोर रुपीज ही रहेगा, क्योंकि वन थाउजेंड यूनिट फोर थाउजेंड का खर्चा। लेकिन यहां पर इंटरेस्ट को कंसीडर नहीं किया, यहां तो स्टोर के खर्चे को कंसीडर किया है। तो कैरिंग कॉस्ट के अंदर बेसिकली जो स्टोरेज वाला पोर्शन होता है, स्टोर वाला पोर्शन, वो होता है फिक्स। कैसे, आज इस बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। स्टोर वाला पोर्शन फिक्स ऐसे होता है, आप एक बात सोचो, पार्किंग में गाड़ी लगानी है और गाड़ी लगाने के पार्किंग चार्ज हैं फिफ्टी रुपीज। अब आप वहां पे ऑल्टो लगाओ चार पांच लाख रुपए की, या वहां पे बीएमडब्ल्यू लगाओ एक करोड़ रुपए की, आपको जो पार्किंग चार्ज है वो फिफ्टी रुपीज ही देना पड़ेगा। तो पार्किंग चार्ज क्या हो गया, फिक्स हो गया। ऐसे ही स्टोर के अंदर, स्टोर की कैपेसिटी है मान लो वन थाउजेंड यूनिट की, स्टोर में वन थाउजेंड यूनिट रखी जा सकती है। अब वो वन थाउजेंड यूनिट वन लाख में खरीदो, टू लाख में खरीदो, फिफ्टी लाख में खरीदो, जो चार्जेज हैं स्टोर का वो फिक्स रहेगा कि भाई हमारा तो फोर थाउजेंड का खर्चा है, फोर थाउजेंड हमारी कॉस्ट है, आप वन थाउजेंड यूनिट इसमें रखते हो तो पर यूनिट खर्चा फोर रुपीज है। इसमें इन्वेस्टमेंट कितना है वो इग्नोर हो रहा है। तो ये सिर्फ कौन सी वाली कॉस्ट हुई, स्टोरेज वाली कॉस्ट हुई। तो स्टोरेज वाली कॉस्ट फिक्स होती है। इसका एक और एग्जांपल देता हूं। आपने बैंक में एक लॉकर ले लिया, उस लॉकर के अंदर आप घास फूस भर के आ जाओ, लॉकर के चार्ज मान लो four thousand per annum, locker charges हैं फोर थाउजेंड पर एनम, पूरे साल का लॉकर चार्ज आपको फोर थाउजेंड पड़ेगा। आप उसमें घास फूस भर दो तो भी फोर थाउजेंड पड़ेगा, आप उसके अंदर सोना रख दो भर भर के तो भी फोर थाउजेंड, आप उसमें डायमंड्स रख दो तो भी फोर थाउजेंड, यानी कुछ भी रखो चार्जेज फिक्स हैं। ये स्टोरेज चार्ज होते हैं, ये फिक्स होते हैं। ओके, दूसरे होते हैं इंटरेस्ट चार्ज। इंटरेस्ट चार्ज के अंदर ये बात रहती है रेलिवेंट कि इन्वेस्टमेंट कितना है, जितना इन्वेस्टमेंट उतनी आपकी कॉस्ट लगेगी। तो हमारी जो कैरिंग कॉस्ट होती है वो कई सारी चीजों का कॉम्बिनेशन है। किस किस चीज का कॉम्बिनेशन है? कैरिंग कॉस्ट कॉम्बिनेशन है स्टोरेज का जो जनरली फिक्स होता है, इंटरेस्ट का जो इन्वेस्टमेंट के साथ बदलता रहता है, और ऑब्सोलेसेंस का। ऑब्सोलेसेंस भी इन्वेस्टमेंट पे बेस्ड है, उसमें अभी दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब क्वेश्चन सोल्व करवाने के लिए आईसीएआई आप लोगों को सीए इंटरमीडिएट लेवल पे क्या करता है, या तो सारा का सारा फिक्स बोल देगा कि फोर रुपीज पर यूनिट, बात खत्म। जैसे एक क्वेश्चन हमारे पास आया था बीक्यू में, उसमें लिखा था carrying cost does not vary according to inventory policy या इन्वेंट्री वैल्यू, तो इन्वेंट्री वैल्यू पे फर्क पड़ने से कैरिंग कॉस्ट नहीं बदलेगी। अब दूसरा दे सकता है परसेंटेज में टेन परसेंट ऑफ कॉस्ट, तो कॉस्ट बदलेगी तो फिर आपकी कैरिंग कॉस्ट भी बदल जाएगी। तो यहां पर सिर्फ इंटरेस्ट कंसीडर हुआ है, यहां सिर्फ स्टोरेज, दोनों एक साथ कंसीडर नहीं हो सकते। तो सीए इंटर लेवल पर इन्होंने बड़ा सिंपल सा करा है, या तो कैरिंग कॉस्ट वेरी होगी या तो फिक्स रहेगी। अब जैसे पीछे वाला क्वेश्चन है, इन्होंने दे दिया परसेंटेज ऑफ MATERIAL COST, तो मटेरियल की कॉस्ट बदलेगी तो कैरिंग कॉस्ट भी बदल जाएगी। यहां पर कैरिंग कॉस्ट आपकी कैसी हुई, वेरिएबल नेचर की हुई। ओके, और यहां पर आपकी कैरिंग कॉस्ट दे दी is rupees four per unit, तो पर यूनिट फोर रुपीज है। आपकी यूनिट कितने रुपए की है इस बारे में बात ही नहीं कर रहे, तो यूनिट थर्टी रुपीज की है आज तो भी फोर रुपीज ही कैरिंग कॉस्ट रहेगी। अगर यूनिट ट्वेंटी नाइन की होगी तो भी फोर रुपीज ही लेंगे, यूनिट टेन रुपीज की हो जाएगी तो भी फोर रुपीज ही आपसे हम चार्ज करेंगे। तो यहां पर कैरिंग कॉस्ट फिक्स नेचर की है। सर पहचानेंगे कैसे फिक्स है या वेरिएबल है? देखो 95% क्वेश्चन में तो वेरिएबल होती है, कुछ क्वेश्चंस में फिक्स होती है। पहचानना बहुत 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 आसान है। अगर परसेंटेज में दी है तो वेरिएबल है, अगर अमाउंट में दी है तो फिक्स्ड है। तो अभी आगे और क्वेश्चन आएंगे, देखेंगे कि फिक्स भी मिलेगी। अब जब वह ऐसे क्वेश्चन करवाऊंगा जहां फिक्स नजर आएगी आपको, अभी तक वेरिएबल वाले करवाए थे। आ जाओ, carrying cost four rupees per unit है। Determine the optimum order quantity and the associated minimum total cost of inventory and purchase cost if shortage are not allowed. मतलब ऑब्सोलेसेंस नहीं है, शॉर्टेज नहीं है, एबनॉर्मल नॉर्मल लॉस नहीं है। अभी आगे नॉर्मल एबनॉर्मल लॉस भी अभी आएंगे। Assume that following quantity discount schedule for a particular bearing is available to a retail store. आराम से देखना बहुत। जीरो से 49 यूनिट तक का ऑर्डर दोगे तो कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगी। मैं यहां पर लिख रहा हूं प्राइस, इसका मतलब प्राइस थर्टी रुपीज रहेगा। अगर 50 से 99 के बीच में कोई भी ऑर्डर होगा तो 5% डिस्काउंट देंगे। जरा 30 में 5% डिस्काउंट देना, 30 माइनस 5%, 28.5 का प्राइस लगेगा। ये बुक में लिख लेना आप लोग, यहाँ पे प्राइस लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। 100 से 199 के बीच में 10% डिस्काउंट होगी तो 27 का हो जाएगा, 30 माइनस 10%। और 200 अबव 12% डिस्काउंट होगी तो 30 माइनस 12%, 26.4 का आपको पड़ेगा। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारे पास हमें जो सैंपल आरओक्यू लेना है वो सैंपल आरओक्यू आप लोग बताएंगे कितना आएगा। सैंपल आरओक्यू जल्दी से मेरे को बताइए, सैंपल आरओक्यू कितना आपके पास आएगा। जीरो से 49 में सैंपल आरओक्यू कितना लूं? सैंपल आरओक्यू जीरो से 49 में highest round off 40, then lowest 50, 100, 200। ठीक है, यही पैटर्न हमारा चलेगा। पहले में हाईएस्ट राउंड ऑफ, बाकी सब में लोएस्ट। स्टडी मैट से क्लियर कट आपका मैच हो जाएगा। अब इसको सोल्व करते हैं हम लोग। सिर्फ चार ही कॉलम हमारे पास कंपेयर करने के लिए होंगे और इसमें फिगर्स बहुत छोटी छोटी हैं तो बहुत आराम से होने वाला है। बी क्यू ट्वेंटी फोर मैं भी करूंगा, आप लोग मेरे से जल्दी करने की कोशिश करना। ठीक है, B Q twenty four statement showing most economical purchase quantity.
Particulars, R O Q first का 40, सेकंड का आर ओ क्यू 50, थर्ड का आर ओ क्यू 100 और then R O Q 200। Okay, purchase cost बहुत सिंपल, 250 यूनिट्स खरीदनी है आपको, प्राइस बदलता रहेगा। प्राइस पहले में तो 30 रुपीज है, उसके बाद चेंज होगा। तो चेंज कैसे दिखाएं, तो चेंज आपको या तो वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा या यहाँ ब्रैकेट में दिखा सकते हो। जैसे यहाँ पर 35% डिस्काउंट है तो 95%, 30 का 95% 28.5 आएगा, 30 में से 5% माइनस करोगे तो भी 28.5 आएगा। यहाँ पर 30 रुपीज का 10% डिस्काउंट है तो 90% पे मिल रहा है, 30 रुपीज में 12% डिस्काउंट है तो 88% पे मिल रहा है। इस तरह से आप दिखा सकते हैं, इसमें आपको वर्किंग नोट नहीं बनाना पड़ेगा। 250 मल्टीप्लाई बाई 30, ये हो गया 7500 में, ये हो गया आपका 95%, 7125 और 90%, 6750 और 88%, ये हो गया 6600। ये आपकी परचेज कॉस्ट निकल कर आ गई। ठीक है, इसके बाद में आपको लेनी है ordering cost, A divide by R O Q multiply by O, और कॉस्ट पर ऑर्डर है 20 रुपीज। ठीक है, 250 डिवाइडेड बाई अगर मैं 40 करता हूं तो राउंड ऑफ तो नहीं आएगा, 240 डिवाइड बाई 40, 6.25 आ रहा है, तो 6.25 को हम कर देंगे 7 ऑर्डर्स, एक ऑर्डर के 20 रुपीज, 140 रुपीज हो गए। ठीक है, इसके बाद में हमारे पास दूसरा आ गया 250 डिवाइड बाई 50, ये तो 5 ऑर्डर हो गए सीधे, 20 रुपीज से 100, 250 डिवाइड बाई 100, 2.5 ऑर्डर हुए, तो 3 ऑर्डर्स लेने पड़ेंगे, 20 रुपीज से 60 रुपीज हो गए, बहुत ही सिंपल है। और ये 250 डिवाइडेड बाई 200, 1.25, One point two five और two orders multiply by twenty, forty rupees. ठीक है, इसके बाद में हमारे पास carrying cost, then total cost, फिर कौन सा सस्ता है बता देंगे। Carrying cost half of R O Q multiply by C, यहां पर सी क्वेश्चन ने बोला है फोर रुपीज पर यूनिट है, कोई परसेंटेज परसेंटेज नहीं दी, ये आसान होने वाला है ज्यादा, ये ज्यादा सही लगता है मेरे को, ज्यादा आसान है। Half of R O Q into सीधे चार रुपए, half of R O Q multiply by सीधे four rupees, half of R O Q multiply by four rupees, half of R O Q multiply by four rupees, ये ज्यादा आसान है। ओके ठीक है, eighty rupees, one hundred rupees, two hundred rupees, four hundred rupees. ठीक है, टोटल कॉस्ट जोड़ दीजिए, आपके पास आंसर आ जाएगा। Total cost seventy five hundred, one forty, eighty, ये बैठा seven seven two zero. Okay, seven three two five, seven zero one zero. अच्छा, कई बार मेरे से टोटल वगैरह में या किसी चीज में वैसे जनरली ऐसा नहीं होगा कि कहीं एरर्स हो, पर फिर भी कहीं एरर हो तो वो आप एडजस्ट कर लेना। कई बार होता है टोटल वगैरह में, क्योंकि मैं खुद अपने आप टोटल करता हूँ तो कई बार बटन मेरे से भी ऊपर नीचे दब सकता है। और आपने वो चैप्टर तो पढ़ा ही है एरर फॉर रेक्टिफिकेशन, तो आप वो कर सकते हैं। बुक में कहीं पर मिसप्रिंट हो तो मुझे फोटो खींच के भेज देना कि सर ये मिसप्रिंट है, तो उसे हम ठीक करवा देते हैं। कहीं पर भी मिसप्रिंट होता है तो वो आप फोटो भेजते हैं तो आगे वाले बच्चों के लिए थोड़ा हेल्प हो जाती है, क्योंकि हम लोग बुक्स के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करते हैं, उसे बहुत ज़्यादा अपडेट करते हैं, तो कहीं पर थोड़ी बहुत फिगर हो सकती है। वैसे जनरली आपको कहीं नजर नहीं आएगी ऐसी चीज़, बहुत ज़्यादा उसके ऊपर मेहनत होती है तो कम चांस है इसके बहुत ज़्यादा। ठीक है, अब जी ये हमारे पास आ गया seven seven two zero, seven three two five, seven zero one zero और सेवन जीरो फोर जीरो। मुझे बताइए आपको सबसे सस्ता इसमें कौन सा दिख रहा है? बहुत सिंपल, सेवन जीरो वन जीरो। तो हमारे पास optimum order quantity as order quantity eight, sample ROQ कितना है इसका, one hundred, one hundred units having lower total cost. बहुत ही आसान। अब देखिए पिछले वाले में कितना टाइम लगा और ये कितनी जल्दी निपट गया। पिछले वाले ने टाइम बहुत ज्यादा लिया था, जबकि ये बहुत आसानी से निपट गया। इसके कॉपी पेस्ट दो क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। बी क्यू आपने किया है 23 और 24, 23 के कॉपी पेस्ट आए हैं, 24 अभी तक एग्जाम में नहीं दिखाए फिक्स वाला, तो कोई बात नहीं। 23 के आपको क्वेश्चंस मिले हैं, वो क्वेश्चंस मैं मार्क करवा रहा हूँ कि कौन कौन से क्वेश्चन है। पांच पांच नंबर के आएंगे। देखिए 5 मार्क्स से ऊपर बहुत मुश्किल होता है, 5 मार्क्स की वेटेज है इसकी। कभी 10 मार्क्स में अगर आईसीआई दे दे तो आपको उसमें बहुत बड़ा फायदा हो जाता है। वैसे 5 मार्क्स मान के चलो, क्लैरिकल वर्क है, कोई दिमाग नहीं लगाना, simple purchase cost, ordering cost और कैरिंग कॉस्ट निकालनी है, तीनों का टोटल करना है, जो सबसे कम आए वो सबसे सस्ता है। सैंपल आरओक्यू लेने का क्या तरीका है, जो फर्स्ट रेंज होगी उस रेंज का हाईएस्ट राउंड ऑफ और उसके बाद का लोएस्ट सबका। ओके आ जाइए, हमारे पास है P Y Q ten, P Y Q ten, P Y Q ten, तुम कहाँ हो बच्चे, तुम्हें खोज रहे हैं, आ जाओ। दिन, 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 ला, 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 ला। हम्म, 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 हम्म। जी आ जाइए, आराम से देखिएगा क्वेश्चन को। 6 मार्क्स में आया। RS Limited had received an offer of quantity discount on its order of material as under. सामने प्राइस दे दिया और ये जो आपका BQ 23 है प्राइस उसका 6 टाइम है, वहां वो 8 टाइम, वहां पे 1200 था, यहाँ पे उसका 8 टाइम कर दिया है 9600, सब कुछ 8 टाइम कर दिया और क्वांटिटी में यहाँ पे एक एक जीरो गायब कर दिया है। तो क्वेश्चन ऐसे ही बनेगा, कहीं जीरो गायब कर देंगे, कहीं मल्टीप्लाई कर देंगे, कुछ बस ऐसे ही खेल खेलते रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमारे पास आपको सिर्फ मुझे एक बात बतानी है कि इसके अंदर सैंपल आरओक्यू क्या बनने वाले हैं। सैंपल आरओक्यू सबसे पहला है लेस देन 50, तो लेस देन 50 का मतलब हो गया 0 से 49 या 1 से 49, फिर 50 से 99 है, देन 100 से 199 है, देन 199 से सॉरी 200 से 299 है और देन 300 एंड अबव है। ओके, आप लोगों को बताना है सैंपल आरओक्यू। देखिए पहले वाले का lowest round off sample ROQ कितना निकलेगा 40, इसके बाद में फिर जो इनिशियल फिगर होगी 50, 100, 200, 300, इसी पर पूरा आंसर बन के आएगा।
क्लियर है? एनुअल रिक्वायरमेंट है 500 टन, ऑर्डरिंग कॉस्ट है 12,500, स्टॉक होल्डिंग कॉस्ट 25% है। तो जैसे जैसे मटेरियल की कॉस्ट बदलेगी ये भी चेंज होती जाएगी। क्वेश्चन कह रहा है आपको मोस्ट इकोनॉमिकल परचेज लेवल निकालना है, तो हमने आरओक्यू ले लिए 5 लेवल्स, उनकी ordering cost, carrying cost, total cost आपके पास आ गई, जो सबसे कम है वो फाइनल कर दो। इसने दूसरा पॉइंट और पूछ लिया, ईओक्यू निकालो अगर कोई डिस्काउंट ना हो और प्राइस 10,500 हो। तो दो नंबर और दिए उसके, 4 मार्क्स में ये, 2 मार्क्स में ये। तो ईओक्यू के लिए क्या two A O divide by C, two annual requirement 500 ton है, ये आ गई। इसके बाद में ऑर्डरिंग कॉस्ट 12,500 है, कैरिंग कॉस्ट कह रहा है कि कोई डिस्काउंट नहीं और 10,500 है ये, तो 25% ऑफ 10,500 अंडर रूट निकल जाएगा ईओक्यू, जो भी आपका आंसर आएगा। तो सिंपल है। पीवाईक्यू 10 के बाद इसी का सिमिलर है पीवाईक्यू 19। पीवाईक्यू 19 पर आइएगा एक बार, देखते हैं उसे भी। आ जाओ 19, कहाँ शर्मा के जा रहे हो, आओ। 5 मार्क्स में आया होमवर्क और बी क्यू 23 का भाई, डन। आराम से देखेगा। ये जो अभी आपने देखा ना पीवाईक्यू 11, उसकी हाफ फिगर कर दी यहाँ पे, देखो वहां 9600 था, यहाँ पे उसका हाफ कर दिया। या फिर आप कह सकते हो जो आपने बी क्यू 23 करा है वो 1200 था, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई बाई 4 करके दे दिया 4800 ऐसे ऐसे। तो ऐसे ही करते हैं लोग, कुछ मल्टीप्लाई कर देंगे कुछ डिवाइड। अगर आपको पैटर्न बिल्कुल क्लियर है और आपने क्वेश्चन की प्रैक्टिस करी है एकदम बन जाएगा। तो वही 50, 50 से 100, तो पहले का जाएगा 40, दूसरे 50, then 100, 200, 300, सेम है बिल्कुल सेम। एनुअल रिक्वायरमेंट 500 है, 6250 ऑर्डरिंग कॉस्ट है। वहां ऑर्डरिंग कॉस्ट अभी पिछले वाले क्वेश्चन में 12,500 थी, उसकी आधी कर दी। And the stock holding cost 25%। तो मोस्ट इकोनॉमिकल परचेज लेवल और ईओक्यू बताओ, वहां प्राइस देखो 10,500 था अभी, 10,500 या 5, तो फिगर्स आधी आधी कर दी, ठीक है, 5 मार्क्स में है, ओके। तो ये बन जाएंगे आराम से। बच्चों अब हमारे पास बिल्कुल ऐसा ही दिखने वाला एक क्वेश्चन है, लेकिन वो दिखने में तो ऐसा है लेकिन उसका थोड़ा सा रूप बदल के है। और एक चीज मैं बड़े लंबे टाइम से आपको बताना चाह रहा था, वो चीज आज क्लियर भी होगी। पीवाईक्यू 7 है, देखने में बिल्कुल इसके जैसा लगेगा कि हाँ बिल्कुल ऐसा है, लेकिन उसके अंदर छोटी छोटी बातें आएंगी जो उसके अंदर चेंजेस करती चली जाएंगी। एक बार पीवाईक्यू 7 देखते हैं जरा, बहुत मजेदार क्वेश्चन है, बहुत अच्छा है, एग्जाम में भी आ चुका है, आरटीपी में भी खूब पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कभी भी आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है। PYQ 7 पेज नंबर है हमारे पास 1.36, 1.36 PYQ 7। क्वेश्चन निकाल लीजिए, PYQ 7।
पढ़ते हैं। The quarterly production of a company's product which has a steady market twenty thousand units. ठीक है, एक प्रोडक्ट यानी फिनिश गुड्स है, उसका क्वार्टरली प्रोडक्शन यहां पर हमें दिया गया है ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स, यानी एनुअल प्रोडक्शन कितना होगा? एनुअल प्रोडक्शन होगा आपका एटी थाउजेंड यूनिट्स। एक ईयर में फोर क्वार्टर्स, तो हमारे पास एटी थाउजेंड यूनिट्स इसका एनुअल प्रोडक्शन आ जाएगा। ठीक है, each unit of a product require point five kilograms of raw material. Half K G material हमें एक यूनिट के लिए चाहिए, तो एटी थाउजेंड यूनिट्स के लिए कितना चाहिए? Forty thousand kilogram raw material की हमें जरूरत पड़ेगी। Cost of placing one order hundred rupees, okay, and the inventory carrying cost is rupees two per K G per annum. आप देख रहे हैं rupees two per K G per annum. मैंने आपको बताया था कि जो कैरिंग कॉस्ट है अगर परसेंटेज में होगी तो बदलती रहेगी, जैसे टेन परसेंट ऑफ ट्वेंटी है तो टू रुपीज, अब ten percent of price eighteen rupees हो गया, ट्वेंटी से गिर के एटीन, तो वो टेन परसेंट ऑफ एटीन हो जाएगी वन पॉइंट एट। और अगर क्वेश्चन ने कह दिया टू रुपीज पर के जी, it means अब वो टू रुपीज पर के जी ही रहेगा। आपका यूनिट का प्राइस अभी हंड्रेड है, कल को एटी हो जाए, फिफ्टी हो जाए, वन ट्वेंटी हो जाए, हमें स्टोरेज के टू रुपीज पर के जी पर एनम खर्च करने हैं। तो ये फिक्स वाला पोर्शन है, अमाउंट में लिखा है तो फिक्स, परसेंटेज में तो वेरिएबल। ठीक है, lead time for procurement of raw material is thirty six days. इन्होंने लीड टाइम बताया कि भाई थर्टी सिक्स डेज है, ये नहीं बता रहे कि ये एवरेज है, मैक्सिमम है, मिनिमम है, तो हम क्या मानेंगे, एवरेज भी इतना है, मैक्सिमम भी इतना है, मिनिमम भी इतना है। ओके, सेफ्टी स्टॉक, ओहो हो हो हो, सेफ्टी स्टॉक आ गया सर। बेटा अब इसके बाद में बैक टू बैक ये वाला क्वेश्चन, फिर इससे नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर इससे नेक्स्ट क्वेश्चन, हम सेफ्टी स्टॉक ही सीखने वाले हैं। तो खैर सेफ्टी स्टॉक वन थाउजेंड किलोग्राम है, यानी ये कंपनी वन थाउजेंड किलोग्राम का रॉ मटेरियल स्टॉक हमेशा अपने पास सेपरेट पोर्शन रिजर्व में रखती है। तो वन थाउजेंड किलोग्राम कंपनी के पास हमेशा एक रिजर्व में आपके पास रखा रहेगा। Of raw material maintain by the company. ठीक है, the company has been able to negotiate the following discount structure with the raw material supplier. Ji, order quantity और सामने डिस्काउंट, तो ऑर्डर क्वांटिटी दे दी एक दो तीन चार पांच, आपके पास पांच रेंज हो गई अलग अलग, और सामने डिस्काउंट अगर सिक्स थाउजेंड किलोग्राम तक है तो कोई डिस्काउंट नहीं, फिर फोर हंड्रेड है, टू थाउजेंड है, थर्टी टू हंड्रेड और फोर थाउजेंड। अच्छा, जो पहले वाले क्वेश्चन थे उनके अंदर क्या होता था, प्राइस दे देता था, जैसे कि भाई हंड्रेड रुपीज है तो यहाँ पर हंड्रेड रुपीज पड़ेगा, यहाँ पर नाइन्टी एट पड़ेगा, यहाँ पर नाइन्टी सिक्स। तो प्राइस ना देकर डिस्काउंट दे दिए कि भाई इतनी इतनी डिस्काउंट आपको मिलेगी, ठीक है, कोई बात नहीं। You are required to point number A calculate reorder point taking thirty days in a month. One month में थर्टी डेज लेकर रीऑर्डर पॉइंट निकालना है। रीऑर्डर पॉइंट यानी रीऑर्डर लेवल आपको निकालना है। अब इस क्वेश्चन के अंदर लिखा है thirty days in a month, तो thirty days in a month का मतलब होता है three sixty days in a year. जब भी क्वेश्चन आपको बोलेगा कि वन मंथ में थर्टी डेज हैं, इनडायरेक्टली वो आपसे कहना चाहता है कि एक साल में थ्री सिक्सटी डेज है। ट्वेल्व मंथ का एक ईयर है, thirty days multiply by twelve, three sixty आपके पास आ जाएगा, ठीक है। ये इस तरीके से। अब हमें रीऑर्डर पॉइंट निकालना है, तो रीऑर्डर पॉइंट के दो फॉर्मूले हैं, maximum consumption, maximum lead time. आपके पास यहाँ पे कंजम्पशन पूरे साल की होगी फोर्टी थाउजेंड किलोग्राम, ठीक है, वो क्लियर है। उसके बाद में आपके पास जो लीड टाइम है वो थर्टी सिक्स डेज दे रखा है, यानी मैक्सिमम कितना है कहीं पे भी मेंशन नहीं है। दूसरा इन्होंने आपको सेफ्टी स्टॉक दिया हुआ है, तो अगर सेफ्टी स्टॉक दिया हुआ है तो हम दूसरा वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं, average consumption, average lead time plus minimum stock. Minimum stock की जगह हम सेफ्टी स्टॉक को रखकर क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले निकालते हैं रीऑर्डर पॉइंट। रीऑर्डर पॉइंट में कोई खास दिक्कत नहीं है। आ जाइए P Y Q seven, P Y Q seven, बहुत ही आसान क्वेश्चन, बस थोड़ा सा रूप बदल कर आ गया है। चेहरा बदल बदल कर आते हो तुम हमारे सामने, लेकिन हमसे कैसे बचोगे, हम तो तुम्हें पहचान ही लेंगे, हम तो तुम्हारी रग रग से वाकिफ हैं। रीऑर्डर पॉइंट, आरओएल को बोलते हैं रीऑर्डर पॉइंट। फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे, सेकंड वाला, average consumption multiply by average lead time. Lead time days में है तो कंजम्पशन भी डेज में होगी, प्लस मिनिमम स्टॉक की जगह हम ले सकते हैं safety stock. Okay, average consumption निकालने के लिए हमारे को कैलकुलेशन दिखानी पड़ेगी। Working note, average consumption per day. Average consumption per day कैसे निकालेंगे आप लोग, बहुत सिंपल है। देखिए, twenty thousand units of finished goods multiply by zero point five kilogram raw material. Twenty thousand units point five kilogram और फोर क्वार्टर्स हैं, क्वार्टर को पहले रख लेते हैं, ऐसे कर लेते हैं। ये आपके पास आ गया फोर क्वार्टर्स मल्टीप्लाई बाई, तो हमारे पास एटी थाउजेंड यूनिट्स हो गई फिनिश गुड्स की। एटी थाउजेंड यूनिट्स बनाने में पॉइंट फाइव किलोग्राम के हिसाब से forty thousand kilogram raw material लग गया। कितने दिन में?
360 डेज में, तो पर डे आपके पास आ जाएगा। तो 40,000 डिवाइडेड बाई 360, ये हमारे पास आ गया triple one point one one kilogram. Okay, इसे ट्रिपल वन किलोग्राम भी कर सकते हैं, पर यहाँ पर ऊपर ना आपका ये राउंड ऑफ हो जाएगा। कैसे? Triple one point one one kilogram multiply by thirty six days है आपका लीड टाइम। आप इसको मल्टीप्लाई करोगे ना थर्टी सिक्स से, तो आपका ये फोर थाउजेंड आ जाएगा सीधे। तो क्वेश्चन बेसिकली बनाया कैसे गया था मैं आपको दिखा देता हूँ। क्वेश्चन ऐसा बनाया गया है जैसे एवरेज कंजम्पशन यहाँ पर लेना है forty thousand kilogram three sixty days में, और लीड टाइम है थर्टी सिक्स डेज। तो इन्होंने ऐसी फिगर रखी है कि थर्टी सिक्स से थ्री सिक्सटी टेन से कट जाएगा और टेन से फोर थाउजेंड आपके पास आंसर आ जाएगा। बात समझ रहे हैं? तो इन्होंने ऐसी फिगर ली है, इसलिए मैंने यहाँ पर पॉइंट में लिख दिया। बच्चा ट्रिपल वन के जी भी ले सकता है, अगर वो ट्रिपल वन के जी लेगा तो थर्टी सिक्स डेज का उसका three nine nine six kilogram आ जाएगा। नंबर दोनों पे पूरे हैं, three nine nine six kilogram round off करके करते हैं तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। अब ये राउंड ऑफ हो रहा है इसके अंदर खुद ही, तो हम लोगों ने इसको इसीलिए triple one point one one K G करके क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं। ठीक है, ये हो गया four thousand plus safety stock है वन थाउजेंड किलोग्राम्स, आपके पास फाइव थाउजेंड किलोग्राम का आर ओ एल आ गया। ठीक है जी, हमारा पहला पॉइंट खत्म। Otherwise three nine nine six plus one thousand four nine nine six kilogram आपके पास आर ओ एल आ जाता, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है एक परसेंट ही। ठीक है जी, ये हमारे पास इन्होंने जो पहली रिक्वायरमेंट थी वो पूरी हो गई, रीऑर्डर पॉइंट आ गया, इसमें कोई टेंशन वाली दिक्कत वाली कैलकुलेशन की किसी चीज की कोई दिक्कत नहीं है। अब इसकी जो सेकंड रिक्वायरमेंट आपके पास आने वाली है इसे नोट कर लीजिए, फिर एक बार सेकंड रिक्वायरमेंट देखते हैं। देखिएगा सेकंड रिक्वायरमेंट है prepare a statement showing the total cost of procurement and storage of raw material after considering the discount if the company elect to place one, two, four और सिक्स ऑर्डर्स। तो आपको जो सैंपल आरओक्यू लेना था, पहले आपको सैंपल आरओक्यू खुद निकालना पड़ता था, अब आपको सैंपल आरओक्यू नहीं निकालना, सैंपल आरओक्यू ये खुद बता रहे हैं कैसे। अगर कंपनी वन ऑर्डर प्लेस करेगी तो इसका मतलब एक ही बार में फोर्टी थाउजेंड किलोग्राम मंगवा लेगी, तो एक सैंपल आरओक्यू हो गया फोर्टी थाउजेंड किलोग्राम। अगर कंपनी टू ऑर्डर्स प्लेस करती है तो इसका मतलब वो ट्वेंटी थाउजेंड एक बार में मंगवाएगी, twenty twenty forty thousand kilogram हो गया। फोर ऑर्डर प्लेस करती है तो एक बार में आपका टेन थाउजेंड किलोग्राम मंगवा लेगी, और सिक्स ऑर्डर प्लेस करती है तो forty thousand divide by six, six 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 seven kilogram एक बार में मंगवाएगी। तो हमारे को जो सैंपल आरओक्यू लेना था वो लेने की हमारी टेंशन खत्म हो गई। तो क्वेश्चन हमारे लिए आसान हो गया इस लेवल पर। अब हमारे पास हमें जो चाहिए वो क्वेश्चन ने क्या बोला है, prepare statement showing total cost of procurement. तो टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोक्योरमेंट का मतलब है total cost of ordering, ordering का खर्चा और स्टोरेज का खर्चा हमें यहाँ पर बताना है। इन्होंने हमें परचेज जोड़ने के लिए नहीं बोला। तो जरा देखिए क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन बनेगा उसमें ऑर्डरिंग कॉस्ट लेनी है, स्टोरेज कॉस्ट लेनी है, डिस्काउंट माइनस करनी है, नेट कॉस्ट आपके पास आ जाएगी एक्सक्लूडिंग परचेज प्राइस। अगर परचेज भी बोलते तो हम परचेज भी ले लेते, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, सब जगह पे परचेज वाला पार्ट और बढ़ जाता। तो यहाँ पर प्रोक्योरमेंट के अंदर आपके पास ऑर्डरिंग कॉस्ट हमें लेनी है। ओके, तो ऑर्डरिंग प्रोक्योरमेंट यानी खरीदने के लिए होने वाला खर्चा, ऑर्डरिंग कॉस्ट, परचेज कॉस्ट को नहीं बोला। अच्छा, सिर्फ लिख देते शोइंग द टोटल कॉस्ट, सिर्फ टोटल कॉस्ट बोलते तो भी हम परचेज, ऑर्डरिंग और कैरिंग लेते। तो यहाँ पर क्लियर है कि हमें परचेज कॉस्ट नहीं लेनी, ऑर्डरिंग लेनी है और स्टोरेज लेनी है। ठीक है, अब जब आप स्टोरेज कॉस्ट निकालेंगे तो स्टोरेज कॉस्ट कैसे निकालते थे, देखो स्टोरेज या कैरिंग कॉस्ट आप लेते थे half of R O Q into C. इसकी सोच क्या थी इसके पीछे कि जितनी भी क्वांटिटी का ऑर्डर करेंगे वो धीरे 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 जीरो हो जाती है, तो आप एवरेज लेते हैं। अब यहां पर एक सेफ्टी स्टॉक और अलग से रखा हुआ है। अब जरा देखिए, अगर आपके पास सेफ्टी स्टॉक अलग से है तो जो आरओक्यू है, जैसे मान लो मैं कोई एक ऑर्डर ले लेता हूं कि मेरा आरओक्यू फोर्टी थाउजेंड है, इसका मतलब क्या है, फोर्टी थाउजेंड आएगा फिर जीरो हो जाएगा एक दिन, फिर फोर्टी थाउजेंड आएगा फिर जीरो हो जाएगा। तो हम हाफ ऑफ फोर्टी थाउजेंड ले लेते हैं जिससे एवरेज स्टॉक आ जाए, उसकी कैरिंग कॉस्ट टू रुपीज इससे आ जाएगा। प्लस आपने वन थाउजेंड किलोग्राम एक रिजर्व में रखा हुआ है, सेफ्टी स्टॉक एक रिजर्व में अलग से आपने क्वांटिटी रख रखी है वन थाउजेंड किलोग्राम, और सेफ्टी स्टॉक वेरी नहीं करता, वो पूरे साल मेंटेन रहेगा। तो वो वन थाउजेंड किलोग्राम रखने के भी तो दो रुपए आपके खर्च होंगे, तो सेफ्टी स्टॉक की भी कैरिंग कॉस्ट आपकी लगेगी। तो यहां पर नई चीज हमारे लिए है कि सेफ्टी स्टॉक के केस में कैरिंग कॉस्ट आपकी चेंज हो जाती है। एक बार आपको जाना पड़ेगा कंसेप्ट के बुक में, आ जाइए कंसेप्ट बुक में आप जाएंगे, वहां पर लिखेंगे note carrying cost in case of safety stock, carrying cost equals to half of ROQ multiply by C plus safety stock multiply by C।
अब आपको जो आर ओ क्यू है उसकी भी कैरिंग कॉस्ट निकालनी है, जो फोर्टी थाउजेंड किलोग्राम, ट्वेंटी थाउजेंड जो भी मंगवाएंगे, प्लस जो आपके पास सेफ्टी स्टॉक है उसकी भी कैरिंग कॉस्ट आपको लेनी होगी। और सेफ्टी स्टॉक वेरी नहीं करेगा, वो पूरे साल मेंटेन रहेगा। इसे नोट करिए। फिर मैं आपको लेके जाऊंगा एक बहुत पुरानी बात पर, जो मैंने आपसे कहा था कि एक दिन आएगा जब हम आपको एक बात बताएंगे, तो वो वक्त आ गया है जब आज आपको वो बात बता दी जाए। अगर आदमी इंसान, इंसान अगर इंतजार करे तो सब बातों के जवाब मिल जाते हैं, बस थोड़ी सी पेशेंस की जरूरत होती है। कई लोग क्या करते हैं, पेशेंस लूज कर जाते हैं, वो कभी लूज नहीं करनी चाहिए। दुनिया में हर बात का जवाब मिलता है। एक मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपको बताता हूँ लाइफ का। कई बार हमारे साथ में जब कुछ भी होता है ना, तो हम लोग को ऐसा लगता है कि आखिर क्यों हमारे साथ ऐसा क्यों हुआ, गलत हुआ, बुरा हुआ। मैं आपको सच्चाई बताता हूँ, जीवन में इंसान के साथ जो कुछ भी हो रहा है, हमेशा मन में एक पॉजिटिव थॉट रखो, ये अच्छे के लिए हो रहा है। हो सकता है कि आज आपको लग रहा हो कि ये हमारे साथ गलत हुआ, लेकिन वो वाकई में जिंदगी के लिए कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छी चीज़ है। अच्छा, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनका तो हम कर ही नहीं सकते, जो हमारे कंट्रोल के बाहर है। तो अगर कोई भी चीज़ हमारे साथ हो रही है, उसे आप ये सोचेंगे ना मेरे साथ गलत हो रहा है, मेरे साथ गलत हो रहा है, मैं यहाँ पर ऐसे ऐसे, तो आप क्या करेंगे, कोई भी इवेंट आपके साथ हो गया, कोई भी बात हो गई और आप उसको मन में रखोगे मेरे साथ गलत हुआ, तो आप ना बस उसी में डूबे रहोगे, पुरानी सोच को सोचते रहोगे, मेरे साथ ऐसा हुआ था, मेरे दोस्त ने ना मेरे साथ ऐसा किया था, मेरे दोस्त ने मेरी नोटबुक चुरा ली थी, मेरे फ्रेंड ने मेरे को टाइम पे मेरे पैसे नहीं लौटाए थे, ऐसा कुछ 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 आपके पास चलता रहेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि हर चीज़ सही होती है, लेकिन ये जो थॉट है कि भाई हाँ जो भी हुआ वो अच्छे के लिए हुआ, ये थॉट आपको बहुत पॉजिटिव बनाती है। लाइक आपके फ्रेंड ने आपके पैसे वापस नहीं दिए, कोई बात नहीं, मान लो फाइव हंड्रेड थाउजेंड रुपीज कुछ थे, वो आपको वापस नहीं मिले, सबके साथ होता है ऐसा, <laughs> ये बहुत कॉमन केस है। तो आप ये सोचो कि ये लर्निंग फीस है, आपने लर्न कर लिया कि किसी को पैसे देने हैं या नहीं देने हैं, और ऐसे ही उठा के नहीं दे देने, देने हैं तो पहले ये जान के देने हैं कि सामने वाले की जरूरत भी है या नहीं, सामने वाला जेन्युइन भी है या नहीं। स्टार्टिंग में क्या होता है, एक बार तो सबके साथ ऐसा होता है, देखो एक बार से ज़्यादा ही होता है बल्कि, कि दे दिए पर पैसे नहीं मिले। अच्छा, उसके साथ भी कोई सर्कमस्टांसेज हो सकते हैं दूसरे के, और हो सकता है कि वो सच में परेशानी में हो, हो सकता है उसकी नीयत खराब हो, जो भी चीज़ होगी वो आपको समझ में आएगी कि ये किस वजह से नहीं दे रहा है। तो आप ये समझ लो कि लर्निंग फीस है। ऐसे ही मान लो आपका पढ़ाई में किसी चीज़ में, जैसे पेपर टाइम में कई बार ना बच्चे बीमार हो जाते हैं, बहुत केस होता है, मैं भी बीमार हुआ था, फाइनल के मेरे पेपर थे और मेरे को हो गया टाइफाइड। अब भाई साहब मेरा दिमाग खराब कि अब मैं क्या करूं, और टाइफाइड मेरे को हुआ ट्वेंटी वन डेज का। डॉक्टर ने मेरे को कह दिया, नवंबर में मेरे पेपर थे, अक्टूबर में टाइफाइड, ठीक है जी, पूरा महीना अक्टूबर का निकल गया। अब एग्जाम से जो एक महीना पहले का होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, सभी लोग आप जानते हो। असली पढ़ाई तो होती ही उस टाइम पे, उस टाइम तो एक अलग ही एनर्जी लेवल आ जाता है, बूस्टर लग जाता है। जो चार घंटे पढ़ने वाला बच्चा है वो भी बारह पंद्रह घंटे पढ़ रहा होता है, किताबें किताबें, और कुछ दिमाग में नहीं चल रहा होता।
अब ऐसे टाइम पे बीमार पड़ गया, मेरे दिमाग में कोई बात नहीं, मैं बुक्स रीड कर लूँगा। डॉक्टर से कंसल्ट किया, हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, मैं और मेरा ब्रदर दोनों की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब, दोनों टाइफाइड हो गया। तो डॉक्टर ने ये बोला कि अगर इस टाइम पे आपने रेस्ट करने के अलावा कुछ भी किया तो लाइफ टाइम के लिए उस चीज़ का इफेक्ट पड़ेगा, यानी या तो आंखों पे इफेक्ट पड़ेगा या तो दिमाग पे। यानी आप अगर पढ़ोगे तो या तो आपकी आंखें खराब हो जाएंगी क्योंकि पढ़ाई तो बहुत ज़्यादा करनी थी और दिमाग तो इन्वॉल्व होगा, या फिर दिमाग पे इफेक्ट आ जाएगा। तो अब डॉक्टर ने बोल दिया। अब ये बात मदर को पता चल गई मेरी, तो मेरी मदर ने कह दिया बिल्कुल कोई किताब नहीं उठानी अभी, ठीक है। एग्जाम से चार दिन पहले टाइफाइड ठीक हो गया और डॉक्टर ने कहा कि अब आप ठीक हो, अब आप कर सकते हो। एग्जाम से चार दिन पहले कैसे आप सोचो कि कोई बंदा ये सोचेगा कि अब मैं पेपर की तैयारी कर सकता हूँ, पूरा one month, important one month चला गया, मैं नेगेटिव हो गया कि भाई मेरे से नहीं हो पाएगा। तो मम्मी कहती हैं कि कोई बात नहीं, तू मेरी बात मान, तू पेपर दे आ बस, तू ये मान ले तूने अटेम्प्ट दिया ही नहीं है, तू बस पेपर दे आ मेरे कहने से, फेल होगा तेरी कोई टेंशन नहीं है। मैं बोला नहीं, मेरे को फेल होना नहीं देखना भाई, क्योंकि मैं कभी फेल नहीं हुआ, तो मेरे को ये था मेरे को फेल नहीं होना देखना, हमेशा भाई क्लास में फर्स्ट आ रहे हैं, अच्छी उसमें रहे हैं पोजीशन में, तो मन में ये रहता है कि नहीं नहीं करना। मम्मी बोली कि नहीं तू मेरे कहने से पेपर दे आ, कोई बात नहीं। मैंने कभी अपने बड़ों की बात नहीं काटी, मन में मेरे यार था कि यार मैं पेपर देने जा रहा हूँ, फेल तो होना ही है इस बार, क्योंकि भाई सीए का पेपर है, मजाक तो है नहीं, और फाइनल का पेपर, कोई बात नहीं, बहुत ग्रुप थे। अब पेपर दे के मैं आ गया, बड़ों की बात कभी नहीं टाली, मम्मी ने कह दी है, पापा ने कोई भी बात कह दी, कभी आज तक जीवन में वो बात नहीं काटी, और कभी नुकसान भी नहीं हुआ, हमेशा फायदा हुआ। और माता पिता के कहने से कुछ कर दिया तो नुकसान हो गया, फायदा हो गया, कैलकुलेशन थोड़ी करता है कोई, वो तो हमारे मतलब उन्होंने जो, वो तो भगवान है, उन्होंने जो कह दिया वो फाइनल है, उसके आगे दिमाग नहीं चलाया जाता, उन्होंने जो कहा है वो खत्म, बात खत्म हो गई वहां पे, ठीक है। उसके बाद में पेपर देके मैं आ गया। तो रिजल्ट जिस दिन आया उस दिन मैं और मेरे ब्रदर घूमने गए हुए थे सिंगापुर, तो हम लोग ट्रिप पे गए हुए थे, तो सिंगापुर में मैं था, तो मेरे पास फ़ोन आया कि भाई रिजल्ट आ गया देख लो। अच्छा, मेरे मन में ये कि भाई नहीं देखना रिजल्ट, फेल ही होना है, कोई बात नहीं। रिजल्ट जैसे ही खोला, बोथ ग्रुप पास, भाई साहब आंखों से आंसू छूट गए। वो मेरे को दिन आज तक याद है, वो मतलब कमाल। अब आप सोचो कि मैं अगर नेगेटिव हो जाता और मैं पेपर छोड़ देता, मेरे छः महीने भी आगे बढ़ते, और क्या गारंटी कि अगली बार मेरे बहुत ग्रुप निकल जाते। तो घर वालों ने बोला दे दो पेपर, तो मैंने दे दिए। तो आपके जीवन में कुछ भी हो रहा है ना, और वो चीज़ मेरे को इतना कॉन्फिडेंस देगी। देखो मेरे लिए आज की डेट में एक वो एक्सपीरियंस जुड़ चुका है ना मेरे जीवन में कि भाई मेरे साथ ऐसा हुआ था, लेकिन पीछे नहीं हटा मैं। तो जीवन में उसके बाद में ऐसी बहुत सारे मोमेंट्स आए कोचिंग में, बाकी चीज़ों में, कि कहीं पर आपको लग रहा है आप वीक पड़ रहे हो, आप टूट रहे हो, तो वो जो पुरानी चीज़ें होती हैं ना, वो एक्सपीरियंस होते हैं, वो आपको याद आते हैं कि उस टाइम भी पेपर निकल गए थे ना, बस आंखें बंद करके मेहनत किए जाओ, होगा, रिजल्ट आएगा, पक्का अच्छे से रहेगा, बहुत बढ़िया रहेगा। तो कोविड जब हुआ सारे लॉकडाउन लग गए, फेस टू फेस क्लासेज पे टेंट पड़ गया। तब अपना मतलब ये तो बहुत छोटी सी बात है, ऑनलाइन तब हम लोगों ने चालू नहीं किया था, फिर उसके बाद में हमने ऑनलाइन क्लासेज वगैरह निकाली, इतना ज़बरदस्त रेस्पॉन्स आया कि भाई बहुत ही बढ़िया, बच्चों को पसंद आता है पढ़ाना कि सर जैसे पढ़ाते हैं तो दिमाग में सेट हो जाता है। ये भी ऊपर वाले की दुआ है भाई, भगवान ऐसे आशीर्वाद बनाए रखे, ये भगवान का दिया हुआ है सब कुछ। तो ये जो एक्सपीरियंस लाइफ के होते हैं ना कि आपने कुछ किया फिर सक्सेस मिल गई, या कुछ किया आपको रिजल्ट नेगेटिव भी मिले लेकिन उससे आपको कुछ सीखने को मिला, कि जिंदगी भर आपके अंदर काम आते हैं, अंदर से मजबूत कर देते हैं, अंदर में एक स्ट्रेंथ आ जाती है कि कोई बात नहीं, देख लेंगे, हो जाएगा, कर दिखाएंगे, ये मजबूती आती है। तो लाइफ में अगर कभी भी आपके साथ कुछ हो तो हमेशा ये सोचो कि भगवान ने हमारे लिए यही लिखा है और ये जो कुछ भी है इसका कुछ ना कुछ अच्छा इफेक्ट हमें लाइफ में आगे जाकर मिलेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ भी होने दें, किसी के अगेंस्ट खड़े ना हो, गलत बात के खिलाफ ना खड़े हो, कोई गलत बात हो रही है तो अपनी आवाज ना उठाएं, बिल्कुल नहीं, इन सब का ये मतलब नहीं है। कोई गलत बात हो रही है आवाज उठाओ, उसके खिलाफ एक्शन भी लो। ये जो आपने आवाज उठाई है उसके खिलाफ एक्शन लिया, ये गलत होने के बाद करा है ना कुछ भी, तो वो जो गलत हुआ उससे आपको आवाज उठानी तो आई, आपके अंदर स्ट्रेंथ तो आई। तो जो भी होता है वो अच्छे के लिए होता है, उसको पकड़ के आगे नहीं चलना लाइफ में, लाइफ के ऊपर इंपैक्ट नहीं डलने देना। जैसे आप लोगों को मैं कह रहा था कि आपने अपने एक फ्रेंड को कभी सपोर्ट कर दिया, उसने पैसे नहीं दिए, अब इसका मतलब ये नहीं है आप सपोर्ट करना छोड़ दें लोगों को, कोई फर्क नहीं पड़ता, एक दो डिफॉल्टर होते हैं, पर हाँ इससे हम ये सीखते हैं कि पहले ये जाने सामने वाले को पैसे क्यों चाहिए, क्या वो जरूरतमंद भी है या फिर वो आ, वैसे ही हमें बेवकूफ़ बना रहा है। तो ये चीज़ें सीखने को मिल जाती हैं। तो हमें जो भी हमारे साथ हुआ उससे लर्निंग लेनी है, उसे भूलना नहीं है, उसको लेकर आगे चलना है, अपने एक्सपीरियंस को इंक्रीज करना है, अपने आप को अंदर से स्ट्रॉन्ग करना है और हमेशा भगवान का शुक्राना करिए। आपको जीवन में जो कुछ भी मिला है, आपको पढ़ने का मौका मिला है, अच्छी लाइफ मिली है, कई लोगों को तो पढ़ना नहीं मिल पाता जबकि वो एलिजिबल होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं, पर पढ़ाई नहीं मिल पाती। आपको जो भी चीज़ें मिल रही हैं उसका शुक्राना करिए कि भगवान आपने जो भी मुझे दिया वो बहुत है, कमी कमियां मत ढूंढिए, जो है उसमें अच्छाइयाँ ढूंढिए। आपके पास अगर कोई चीज़ नहीं है तो ये मत सोचो मेरे पास ये नहीं है, ये नहीं है, इसको नेगेटिव मत हो, बल्कि जो कुछ आपके पास है उसमें खुश होइए कि कम से कम हम पे ये तो है, कई लोगों पे तो ये भी नहीं होता। इससे आपका जीवन जीने का ना तरीका बदल जाएगा। तो कुछ भी हो लाइफ में एक्सपीरियंस लो, स्ट्रोंग रहो, इंटरनली स्ट्रोंग रहो, टूटो मत, कभी नहीं टूटना। तो स्ट्रोंग रहेंगे, नहीं टूटेंगे तो जीवन में बहुत आगे बढ़ेंगे। और हमेशा लाइफ में डाउन टू अर्थ रहिए, किसी बात का कोई घमंड नहीं, कुछ भी आ जाए, पैसा आ जाए, नाम आ जाए, शोहरत आ जाए, कभी घमंड नहीं, क्योंकि जो कुछ भी दिया हुआ है वो आपका नहीं है, वो ऊपर वाले का दिया हुआ है, वो माँ बाप के आशीर्वाद की वजह से मिला है, वो आपने जो अच्छे काम करे उन लोगों की दुआओं की वजह से आपको मिला है। इसमें आपका कोई रोल नहीं, आप सिर्फ एक मीडिएटर हो, आपकी जगह वो कोई और भी हो सकता था। भगवान जिसके ऊपर अपनी कृपा दृष्टि रखेंगे, माँ बाप का जिनके ऊपर आशीर्वाद होगा, हाथ होगा, गुरु लोग जिसको आशीर्वाद देंगे, दोस्त लोग, मार्ग और समाज के अंदर जितने भी लोग हैं वो लोग जिसको दुआएं देंगे, वो हमेशा आगे बढ़ेगा, उसका कुछ नहीं बिगड़ सकता। तो ये चीज मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। मेरे पास लाइफ में आज की डेट में जो कुछ भी है वो सच में ऊपर वाले का दिया हुआ है।
आशीर्वाद है घर वालों का, माँ बाप की ब्लेसिंग्स हैं, और समाज में मेरे दोस्तों की, मेरे जो करीबी हैं उन सब की दुआएं हैं, और मेरे को सब कुछ वहीं से मिला है। मैं ये मानता हूँ कि मैं एक ब्लेस्ड बच्चा हूँ जिसको ये सब कुछ मिला, इसमें मेरा कोई भी रोल नहीं है। और इसी तरीके से ज़िंदगी जीने में मजा आता है, खुश रहते हैं हम लोग, मजे में रहते हैं। खैर, मैंने आपको कहा था कि एक ऐसा पॉइंट है जो मैं आपको आगे जाके बताऊंगा, वो पॉइंट का वक्त अब आ गया है, आ जाओ। कंसेप्ट में आपको ध्यान होगा ईओक्यू की एजम्पशंस थी, तो ईओक्यू की एजम्पशंस में मैंने आपको बताया था कि फाइव एजम्पशंस हैं टोटल। <clears throat> पहली थी कि एनुअल रिक्वायरमेंट हमें पता होनी चाहिए, दूसरा कॉस्ट पर ऑर्डर पता होना चाहिए, कैरिंग कॉस्ट फिक्स है, कोई क्वांटिटी डिस्काउंट नहीं। क्वांटिटी डिस्काउंट वाला तो क्लियर हो गया, अगर क्वांटिटी डिस्काउंट होगी तो कोई और आरओक्यू भी हमसे बेहतर हो सकता है। फिर था there is no lead time. अब there is no lead time वाले पॉइंट को हमें समझना है। देखो, अगर कोई लीड टाइम नहीं होगा, यानी कि सामान चुटकी बजाते ही आ जाएगा, इधर चुटकी बजाई और इधर सामान आ गया, तो हमें सेफ्टी स्टॉक की जरूरत नहीं है। ठीक है, जरूरत ही नहीं है। सेफ्टी स्टॉक तो इसलिए रखा जाता है कि सामान आने में देर हो गई तो कैसे करेंगे मैनेज, तो सेफ्टी स्टॉक की जरूरत नहीं है। अब सेफ्टी स्टॉक की जरूरत नहीं है, एस इससे क्या फर्क पड़ा सर, आ जाते हैं। ईओक्यू का मैंने आपको फॉर्मूला बताया था कैसे बनाए। ईओक्यू पर ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट एक दूसरे के बराबर होती हैं, इस बेसिस पे पूरा फॉर्मूला बना था। अब सोचो अगर हमें सेफ्टी स्टॉक भी चाहिए तो कैरिंग कॉस्ट क्या हो जाती, half of ROQ into C plus safety stock multiply by C. तो इन दोनों को इक्वल करना पड़ता, तो फिर हमारा फॉर्मूला डिजाइन नहीं हो पाता। तो फॉर्मूला बनाने के लिए हमने ये एजम्पशन ले ली कि कोई लीड टाइम नहीं है, लीड टाइम नहीं है तो सेफ्टी स्टॉक भी नहीं रखना पड़ेगा। और फिर हमारी कैरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला क्या होगा, अगर सेफ्टी स्टॉक नहीं है तो कैरिंग कॉस्ट का फॉर्मूला होगा half of ROQ into C, वो मैच होकर हमारा फॉर्मूला डिजाइन हो जाएगा। तो ये जो लीड टाइम वाली एजम्पशन है ये इसलिए है जिससे हमारा फॉर्मूला बनकर पूरी तरीके से तैयार हो जाए। आ जाइए क्वेश्चन पे चलते हैं। अब हमारे पास जो सेकंड रिक्वायरमेंट है, हमें स्टेटमेंट बनाना है और डिस्काउंट का इफेक्ट दिखाते हुए एक बार फिर से लाइन पढ़ लेते हैं। Prepare statement showing ordering cost, carrying cost after considering the discount if the company elect one, two, four और सिक्स ऑर्डर। तो चार ऑर्डर साइज हमारे पास दिए हैं और डिस्काउंट को कंसीडर करने के बाद हमें ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट निकालनी है। आ जाइए निकालना शुरू करते हैं। Statement showing ordering and carrying, या फिर जो इन्होंने नाम दिया है procurement and storage. Statement showing the total cost of procurement and storage.
ठीक है, स्टेटमेंट वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल कैसे भी हम लोग बना सकते हैं। पर्टिकुलर्स पहले बोला इन्होंने अगर सिंगल ऑर्डर हो तो, अगर सिंगल ऑर्डर है तो R O Q forty thousand kilogram होगा। अगर टू ऑर्डर्स हैं तो R O Q twenty thousand kilogram होगा। अगर फोर ऑर्डर्स हैं तो R O Q ten thousand kilogram होगा। और अगर सिक्स ऑर्डर्स हैं तो R O Q six thousand six hundred sixty seven kilogram होगा एक बार में। ठीक है, इसकी हम वर्किंग दिखा देंगे कि आर ओ क्यू किस तरीके से आ रहा है। अब हमें एक तो चाहिए ordering cost, annual ordering cost. Annual ordering cost में कॉस्ट पर ऑर्डर है, आपके पास क्वेश्चन ने दी है कॉस्ट पर ऑर्डर हंड्रेड रुपीज। ठीक है, one order hundred rupees, one hundred, two orders hundred rupees, two hundred, four orders hundred rupees, four hundred, six orders hundred rupees, six hundred. ठीक है जी, ऑर्डरिंग कॉस्ट हमारे पास आ गई। अच्छा, एक चीज मैं गलत बोल गया इसमें, इस क्वेश्चन के अंदर परचेज प्राइस गिवन नहीं है, वो मैं गलत बोल गया था, ऑर्डरिंग कॉस्ट को बोल गया था, ये कॉस्ट पर ऑर्डर है। ओ, इस क्वेश्चन में परचेज प्राइस गिवन नहीं है, पूरे क्वेश्चन में परचेज प्राइस गायब है। तो अगर क्वेश्चन के अंदर परचेज प्राइस गायब है तो परचेज कॉस्ट आप वैसे भी नहीं ले सकते। अगर ये हमें बता देता कि भाई परचेज प्राइस हमारा जैसे ट्वेंटी रुपीज है, तो अकॉर्डिंगली हमसे यहाँ पर प्रोक्योरमेंट के अंदर परचेज कॉस्ट को भी ऐड करवा सकता था कि भाई cost of purchase plus ordering plus carrying बता दो। तो यहाँ पर ये हमसे परचेज कॉस्ट मांग भी नहीं सकता क्योंकि क्वेश्चन ने परचेज प्राइस दिया ही नहीं है। अभी जब मैं क्वेश्चन पढ़ रहा था तो मैंने हंड्रेड रुपीज को परचेज प्राइस बोल दिया था, हंड्रेड रुपीज ऑर्डरिंग कॉस्ट है, परचेज प्राइस क्वेश्चन में गिवन नहीं है। ठीक है, अब हमारे पास आ गया जी यहाँ पर ऑर्डरिंग कॉस्ट के बाद में एनुअल कैरिंग कॉस्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा।
एनुअल कैरिंग कॉस्ट दो तरीके हैं। एक तो आप क्या कर सकते हो, लिख सकते हो कैरिंग कॉस्ट ऑफ ROQ, तो हाफ ऑफ ROQ into C और प्लस स्टोरेज कॉस्ट उसको ले लेंगे सेफ्टी स्टॉक की। दूसरा तरीका ये, सीधा हम फॉर्मूला ही क्या लिख दें यहां पर, half of ROQ into C plus safety stock multiply by C, ये ज्यादा आसान है, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारे पास यहां पर हाफ ऑफ आरओक्यू में forty thousand kilogram multiply by two plus one thousand kilogram का safety stock multiply by two, half of twenty thousand multiply by two plus one thousand multiply by two. One thousand multiply by two सब जगह सेम रहेगा, सेफ्टी स्टॉक सब जगह सेम। आरओक्यू चेंज करेंगे तो आरओक्यू जो आ रहा है आपके पास उसकी आपकी कैरिंग कॉस्ट बदलती चली जाएगी। Multiply by two, half of six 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 seven और plus one thousand into two, तो आपके पास कैरिंग कॉस्ट यहां पर आ गई forty two thousand, twenty two thousand, twelve thousand और ये हो गया eight thousand six hundred sixty seven. ठीक है जी, ये हमारे पास इसकी निकल कर आ गई। इन्होंने कहा है कि आपको कॉस्ट बतानी है नेट ऑफ डिस्काउंट, तो जरा पहले लेते हैं टोटल बिफोर डिस्काउंट। इसकी आ गई forty two thousand one hundred, इसका आ गया भाई का twenty two thousand two hundred, ये आ गया ट्वेल्व थाउजेंड फोर हंड्रेड और ये आ गया eight six six seven plus six hundred, nine thousand two hundred sixty seven. Okay, अब इसमें से डिस्काउंट माइनस करनी है, लेस डिस्काउंट। डिस्काउंट आप लोगों को बतानी है कितनी मिलेगी। अगर ऑर्डर साइज फोर्टी थाउजेंड है तो कितनी डिस्काउंट है, ट्वेंटी थाउजेंड है तो कितनी डिस्काउंट है, टेन थाउजेंड है तो कितनी डिस्काउंट है और सिक्स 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 सेवन है तो कितनी डिस्काउंट है। आप लोगों को चेक करना है, क्लियर क्लियर लिखा हुआ है, इन्होंने स्लैब हमें दिया हुआ है कि किस लेवल पर कितनी डिस्काउंट आएगी। आ जाइए, बताइए फोर्टी थाउजेंड पर अगर हम होंगे तो हमारी कितनी डिस्काउंट आएगी।
ये देखिएगा, अगर आप फोर्टी थाउजेंड पर हैं तो इस स्लैब के अंदर हैं तो डिस्काउंट फोर थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड पर हैं तो इस स्लैब में है थर्टी टू हंड्रेड डिस्काउंट, अगर आप टेन थाउजेंड पर हैं तो इस स्लैब में है टू थाउजेंड डिस्काउंट, और अगर आप सिक्स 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 सेवन पर हैं तो फोर हंड्रेड की डिस्काउंट आपकी आ जाएगी। तो डिस्काउंट माइनस करते हैं, हमारे पास यहाँ पर हमें डिस्काउंट मिलेगी फोर थाउजेंड रुपीज, यहाँ पर हमें डिस्काउंट मिलेगी थर्टी टू हंड्रेड, यहाँ पर हमारे पास डिस्काउंट आएगी टू थाउजेंड और यहाँ पर हमारे पास डिस्काउंट आएगी फोर हंड्रेड रुपीज। तो ये हमारे पास आ गई total cost net of discount. इन्होंने कहा था कि डिस्काउंट को कंसीडर करके फिर कॉस्ट बताइएगा, तो हमने डिस्काउंट माइनस कर दिए, अब हमारी कॉस्ट कितनी आ रही है वो हम बता सकते हैं। अगर सिर्फ कहता कॉस्ट बताओ, नेट ऑफ डिस्काउंट नहीं बोलता, तो फिर हम डिस्काउंट माइनस करके नहीं बताते, हम नॉर्मली बताते कि इतनी कॉस्ट आ रही है अकॉर्डिंग टू डिस्काउंट, वो फिर आपकी रिड्यूस हो जाएगी। तो क्लियर बोल दिया नेट ऑफ डिस्काउंट बताओ। Forty two one hundred minus four thousand, ये आपके पास आ गया thirty eight thousand one hundred. Twenty two two hundred minus thirty two hundred, ये आ गया nineteen thousand. Twelve thousand four hundred minus two thousand, ten thousand four hundred, और ये आ गया nine two six seven minus four hundred, तो eight thousand eight hundred sixty seven. Okay, working note में आर ओ क्यू और निकाल कर दिखा देते हैं। Calculation of R O Q. First ABC पूछा इन्होंने हमसे, एबीसी पूछा इन्होंने हमसे, तो one two three working note में one, single order forty thousand kilogram divided by one order, तो आपका R O Q forty thousand kilogram. Two orders, समझ रहे हैं क्या करना है आपको, फोर ऑर्डर्स और then six orders, forty thousand kilogram divide by two, twenty thousand kilogram, forty thousand kilogram divided by four, ten thousand kilogram, and forty thousand kilograms divided by six, six thousand six hundred sixty six point six six है तो सिक्स सेवन किलोग्राम्स।
ओके, ऑर्डर्स आप इसके आगे लिखते हैं तो ठीक है, नहीं लिखते हैं तो चलेगा, वो पता है कि नंबर ऑफ ऑर्डर से डिवाइड किया जा रहा है। ये हमारा इसका पॉइंट नंबर बी खत्म। बहुत आसान, ऑर्डरिंग कॉस्ट और कैरिंग कॉस्ट लेनी है। सिर्फ नई चीज ये थी कि कैरिंग कॉस्ट के अंदर हमारे पास सेफ्टी स्टॉक की भी कैरिंग कॉस्ट लगती है, ये हम लोग को क्लियर हुआ, और उसका एवरेज हम लोग नहीं निकालते, ठीक है। उसके अलावा डिस्काउंट इन्होंने दे दी। पुराने वाले जो क्वेश्चन थे उनके अंदर क्या था, प्राइस का स्लैब दे देता था, सैंपल आरओक्यू निकालना होता था। यहां पर हमें सैंपल आरओक्यू नहीं निकालना, खुद ही सिंगल ऑर्डर डबल ऑर्डर खुद बता दिया कि इतना इतना आरओक्यू आपको लेना होगा, ठीक है। तीसरी चीज, इस क्वेश्चन के अंदर प्राइस नहीं दिया हुआ तो परचेज कॉस्ट हम लोग नहीं ले सकते, अदरवाइज हम परचेज कॉस्ट में से माइनस करके दिखा देते। जैसे कि मान लो इसकी परचेज कॉस्ट होती ट्वेंटी रुपीज, तो forty thousand kilogram twenty rupees minus four thousand के डिस्काउंट पहले वाले के लिए। दूसरे वाले के लिए सेम ऐसा ही forty thousand kilogram twenty rupees की कॉस्ट, थर्टी टू हंड्रेड डिस्काउंट मिल जाएगी, forty thousand multiply by twenty, two thousand के डिस्काउंट मिल जाएगी। इस तरीके से डिस्काउंट माइनस करके परचेज कॉस्ट में एडजस्टमेंट दिखा देते। तो परचेज कॉस्ट हमारे को नहीं दी हुई, उसमें हम सेफ हो गए, परचेज से बच गए। फेमस क्वेश्चन है, एज इट इज आएगा। ओके, ये आपके पास नोट हो गया। अब जो इसका तीसरा पॉइंट है उसमें बच्चे बहुत फंसते हैं। बहुत आसान सा पॉइंट है, बहुत आसान सा, बहुत ज्यादा आसान। देखिएगा कैसे फंसेगा बच्चा वो देखेंगे, आ जाओ। Point number C, state the number of order which the company should place to minimise the cost. यहां तक पढ़िए बस, आगे छोड़ दीजिए। State the number of orders which the company should place to minimise the cost. Cost को मिनिमाइज करने के लिए हमें कितने नंबर ऑफ ऑर्डर देने चाहिए? बहुत ही सिंपल, जरा देखिए, मुझे बताओ सबसे कम कॉस्ट किस लेवल पर आपकी आ रही है? तो सबसे कम कॉस्ट हमारी आ रही है eight thousand eight hundred sixty seven, यानी हमें सिक्स ऑर्डर्स प्लेस करने चाहिए, बात खत्म हो जाती। वहां पे थर्टी एट वन हंड्रेड या नाइनटीन थाउजेंड, टेन थाउजेंड फोर और एट एट सिक्स सेवन, तो एट एट सिक्स सेवन हमें सबसे सस्ता पड़ेगा, तो सिक्स ऑर्डर हमें प्लेस करने चाहिए। हमारा R O Q six thousand six hundred sixty seven होगा। क्वेश्चन यहां पर खत्म हो जाता अगर सिर्फ इतना बोलता तो। क्वेश्चन देखिए आगे क्या कह रहा है, कह रहे कि अभी जो आपने चार लेवल देखे हैं ये वाले, ये तो आप कंसीडर कर चुके हो, इनकी कैलकुलेशन कर चुके हो। हमें आप बताइए कितने नंबर ऑफ ऑर्डर दें to minimise the cost after taking the EOQ also into consideration. EOQ को कंसीडर करने के बाद, तो पहले हमें ईओक्यू निकालना पड़ेगा।
ईओक्यू निकालने के बाद हमें ईओक्यू पर ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट देखनी पड़ेगी। उसके बाद में हम ये देखेंगे कि ईओक्यू सस्ता है या इन चारों ऑर्डर में से कोई सस्ता है। फिर जो सबसे सस्ता होगा वो फाइनल होगा, यानी पहले हमें ईओक्यू कैलकुलेट करना पड़ेगा। अगर ये ये लाइन नहीं देते तो चार ऑर्डर में से, चार ऑप्शंस में से जो भी सस्ता होता हम उसे ले लेते और वो हमारा आ जाता सिक्स ऑर्डर देंगे। अब इन्होंने कहा ईओक्यू को भी कंसीडर करना है, तो अब आपको निकालनी पड़ेगी ईओक्यू पर ऑर्डरिंग एंड कैरिंग कॉस्ट। आ जाइए point number C, calculation of cost at EOQ. EOQ पे कॉस्ट निकालने के लिए पहले तो आपको ईओक्यू पता होना चाहिए। EOQ equals to two A O divide by C, two multiply by annual requirement forty thousand, ordering cost one hundred and carrying cost two rupees. ठीक है जी, ईओक्यू निकालते हैं, two into forty thousand divide by two under root two thousand kilograms. ठीक है, अब हमें निकालनी है इस पर ऑर्डरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट और डिस्काउंट अगर कुछ है तो माइनस कर देंगे। Ordering cost A divide by R O Q multiply by O, forty thousand kilogram मंगवाना है, आप एक बार में ट्वेंटी थाउजेंड किलोग्राम मंगवाएंगे, राउंड ऑफ हो गया, forty thousand divide by two thousand, twenty orders हो गए, एक ऑर्डर के one thousand, sorry one hundred, two thousand rupees का खर्चा हो गया आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट का। Carrying cost half of R O Q multiply by C plus safety stock multiply by C. Sir EOQ पर तो लीड टाइम होता ही नहीं, तो सेफ्टी स्टॉक होता ही नहीं, ऐसा नहीं है, आराम से समझिएगा। सर ईओक्यू पर तो सेफ्टी स्टॉक होता ही नहीं क्योंकि लीड टाइम नहीं होता। वो एजम्पशन है कि ईओक्यू सबसे सस्ता कब होगा। ईओक्यू लेवल में तो डिस्काउंट भी मिल रही है, आप जरा चेक करिए कितने सारे क्वेश्चन हमने करे। अगर सप्लायर चार परसेंट डिस्काउंट दे रहा है, फाइव परसेंट डिस्काउंट दे रहा है तो क्या करें, ईओक्यू में तो लिखा होता है डिस्काउंट नहीं है। वो एजम्पशंस आपको ये बताती हैं कि अगर ये पांचों एजम्पशंस फुलफिल होंगी तो ईओक्यू से सस्ता कुछ नहीं होगा। यानी अगर लीड टाइम जीरो है, यानी सेफ्टी स्टॉक नहीं है, तो ईओक्यू सबसे सस्ता होगा। अगर क्वांटिटी डिस्काउंट नहीं है तो ईओक्यू सस्ता होगा। लेकिन अगर क्वांटिटी डिस्काउंट है, सेफ्टी स्टॉक है, तो कोई अदर ईओक्यू भी, कोई अदर आरओक्यू भी सस्ता हो सकता है। हमने एजम्पशंस के नीचे लिखा भी था लास्ट में कि अगर सारी एजम्पशंस मैट करेंगी, सारी एजम्पशंस फुलफिल हो जाएंगी तो ईओक्यू सस्ता होगा, लेकिन अगर एजम्पशंस नहीं फुलफिल हो रही हैं तो और कोई भी सस्ता हो सकता है। वही हम चेक कर रहे हैं कि कौन सस्ता होगा। तो हाफ ऑफ आरओक्यू यहां पर आ गया two thousand kilogram, multiply by C हो गया two rupees, plus safety stock है one thousand kilogram multiply by C, ये हमारे पास आ गया two thousand plus two thousand, four thousand rupees. ठीक है जी। Total cost net, ordering cost plus carrying cost minus discount. Ordering cost आ गई आपकी टू थाउजेंड, कैरिंग कॉस्ट आ गई आपकी फोर थाउजेंड। डिस्काउंट कितनी मिलेगी, तो आपका जो आर ओ क्यू है वो टू थाउजेंड है, आपका जो ई ओ क्यू निकल कर आया है वो टू थाउजेंड है। मुझे बताइए अगर आप टू थाउजेंड यूनिट्स का ऑर्डर प्लेस करते हैं, टू थाउजेंड किलोग्राम का ऑर्डर प्लेस करते हैं, तो कितनी डिस्काउंट मिलेगी? जीरो, आपको कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगी। अच्छा, ऐसा भी हो सकता था कि ई ओ क्यू सिक्स थाउजेंड से एट थाउजेंड के बीच में आ जाता तो डिस्काउंट मिलती फोर हंड्रेड की, बिल्कुल मिलेगी डिस्काउंट। यहां पर हमारी डिस्काउंट जीरो है, जीरो। और यहां मैं लिख देता हूं, line up to six thousand K G R O Q, there is no discount. Question ने बोला है कि अप टू सिक्स थाउजेंड कोई डिस्काउंट आपको नहीं मिलेगी। तो हमारी कॉस्ट कितनी बैठी, नेट सिक्स थाउजेंड। हमारी टोटल कॉस्ट सिक्स थाउजेंड आ गई है। ई ओ क्यू पर हमने कैलकुलेशन कर ली है, इतना नोट करिए, फिर मैं बताता हूं आगे की बात। क्वेश्चन खत्म हो गया है, बहुत छोटी सी बात बतानी है, इसे नोट कर लीजिए। ठीक है, अब जरा देखो फिर से क्वेश्चन की लाइन पढ़ते हैं, अब पूरा क्वेश्चन समझते हैं। ये हमारे पास देखिए जरा क्या लाइंस लिखी हुई हैं, पूरे क्वेश्चन का डिजाइन समझते हैं। क्वेश्चन ने हमें प्रोडक्शन बता दिया, रॉ मटेरियल कंजम्पशन ए आ जाएगा, ऑर्डरिंग कॉस्ट दे दी, कैरिंग कॉस्ट दे दी, परचेज कॉस्ट नहीं दी तो परचेज कॉस्ट गायब हो गई, परचेज को लिया ही नहीं जाएगा कहीं पर। लीड टाइम दे दिया, सेफ्टी स्टॉक दे दिया, सेफ्टी स्टॉक होने से हमारी कैरिंग कॉस्ट के ऊपर इफेक्ट पड़ गया। फिर क्वेश्चन ने हमें बताया कि इतनी इतनी डिस्काउंट हमें आरओक्यू पे मिल सकती है, हमसे आरओएल निकलवाए, कोई दिक्कत नहीं है। फिर हमसे कहा कि हम आपको बता रहे हैं कि forty thousand kilogram, twenty thousand kilogram, ten thousand kilogram और सिक्स सिक्स सेवन किलोग्राम अगर हो तो ऑर्डरिंग और carrying cost net of discount बताओ, तो ordering carrying net of discount हमने निकाल कर बता दी। फिर बोले कि बताओ कितने नंबर ऑफ ऑर्डर दें जिससे कंपनी की कॉस्ट मिनिमम हो जाए, लेकिन ईओक्यू को जरूर कंसीडर कर लेना। तो हमने ईओक्यू निकाला, ईओक्यू की ऑर्डरिंग कैरिंग कॉस्ट निकाली। अब हम कंपेयर करेंगे कि कौन सस्ता है। जरा देखिए, मुझे बताइए ईओक्यू पर टोटल कॉस्ट आ रही है नेट ऑफ डिस्काउंट 6000, और हमारे जो चारों ऑर्डर थे उसमें हमारी मिनिमम कॉस्ट कितनी थी, 8867। तो मुझे बताइए ईओक्यू इन चारों ऑर्डर से भी सस्ता है, तो अगर आपको अपनी कॉस्ट मिनिमाइज करनी है तो आपको ईओक्यू को ही फॉलो करना चाहिए। तो ईओक्यू पर नंबर ऑफ ऑर्डर्स कितने आएंगे, या देखिए number of orders at EOQ equals to 40,000 kilogram divide by 2,000 kilogram, 20 orders. ठीक है, अब हमारे पास हम आंसर लिखेंगे, company should follow EOQ policy या company should place 20 orders per annum to minimize its total cost. देखिएगा, number of order which the company should place to minimize total cost is 20 orders at EOQ having lowest cost. ये हमारा फाइनल आंसर है। ठीक है, एक और इसमें बात जो छोटी समझने वाली है वो बताता हूं आपको। बढ़िया क्वेश्चन है ये, जब भी आएगा 10 मार्क्स में आएगा, एज it is आएगा, कोई चेंज करके नहीं आएगा, बिल्कुल ऐसे ही आएगा जैसे आपको दिख रहा है, और आसान है। बस इसमें सेफ्टी स्टॉक पे कैरिंग कॉस्ट पूरी लगती है, वो हमें सीखना था, और लास्ट लाइन में ईओक्यू भी कंपेयर करना है, वो सीखना था। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूं कि अगर इनमें से, जैसे कि ये वाला ऑर्डर था, यहां पे डिस्काउंट 4000 हो जाती 400 की जगह, तो ये कॉस्ट बदलकर कितनी हो जाती, ये हो जाती 5267। अब हमारी 6 ऑर्डर्स पे कॉस्ट आ रही है 5267। ओके, अगर डिस्काउंट 4000 होती तो हमारी 5267 आ जाती। ओके, फिर हमने देखा ईओक्यू पर कितनी कॉस्ट आ रही है, 6000, तो ईओक्यू पर 6000 और यहां पर 5267, तो हम 6 ऑर्डर्स को फाइनल करते क्योंकि 6 ऑर्डर तब हमें सबसे सस्ते पड़ते। तो क्वेश्चन बहुत ही शानदार बनाया गया कि आप पहले 4 ऑर्डर लीजिए, उन पर कॉस्ट निकालिए, और उसके बाद में फिर आप हमें ये बताइए कि ईओक्यू को कंसीडर करने के बाद ज्यादा सस्ता कौन है, तो ईओक्यू यहां पर जीत गया। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। अब हमारे पास जो सेफ्टी स्टॉक का आपने पॉइंट समझा है और कैरिंग कॉस्ट वाला पॉइंट समझा है, उसी के ऊपर एक बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। ये पी वाई क्यू नाइन भी है और बी क्यू ट्वेंटी फाइव भी है। ये स्टडी मटेरियल के अंदर भी है और एग्जाम में भी आ चुका है। तो पी वाई क्यू नाइन आपके पास बनेगा होमवर्क, कॉपी पेस्ट क्वेश्चन है बी क्यू ट्वेंटी फाइव का होमवर्क। ठीक है, हम लोग बी क्यू ट्वेंटी फाइव करेंगे, पी वाई क्यू नाइन आप लोग करेंगे, कुछ भी चेंज नहीं है, फिगर टू फिगर मैच करेगी ए टू जेड। आ जाइए B Q twenty five, page number है one point one five, page number one point one five, B Q twenty five, optimum safety stock level, optimum safety stock level B Q twenty five, page number one point one five. Question बहुत ही ज्यादा आसान है और बहुत ही यूनिक क्वेश्चन है, one of the very good question जो मेरे को पसंद है, क्योंकि इसकी डिजाइनिंग में इंस्टीट्यूट ने बच्चे के साथ एक ऐसा गेम खेला है कि जिस बच्चे ने एक बार किया हुआ है वो तो चुटकियों में कर देगा। इसीलिए मैंने सेम क्वेश्चन पीवाईक्यू वाला होमवर्क में रखा है कि अभी हम इसको यहाँ पर क्लास में करेंगे, उसके बाद आप घर पे देखना, घर पे मुश्किल से सात से आठ मिनट में आपका क्वेश्चन खत्म हो जाएगा पूरा, राइटिंग में पूरा का पूरा। यहां पर हम लोग जो क्वेश्चन करेंगे पूरा समझेंगे, ये बिल्कुल एक डिफरेंट डिजाइनिंग है और मतलब बहुत अच्छा क्वेश्चन है, खूबसूरत क्वेश्चन है। क्वेश्चन पढ़ते हैं। IPL limited use a small casting in one of its finished product. तो कोई फिनिश्ड प्रोडक्ट हम बनाते हैं जिसमें स्मॉल कास्टिंग यानी एक रॉ मटेरियल हो गया, वो इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, the casting are purchase from foundry, supplier एक फाउंड्री है वहां से परचेज करते हैं। IPL limited purchase fifty four thousand casting per year, तो कितनी परचेज करते हैं पूरे साल में वो दे दिया। ए आ गया हमारे पास, at a cost of eight hundred per casting, price बता दिया कि भाई कितने रुपए की एक यूनिट है आपके पास। The casting are used evenly throughout the year in production process on three sixty day per year basis. Evenly का मतलब होता था maximum consumption, minimum consumption, average consumption, सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम। तो मुझे बताइए फिफ्टी फोर थाउजेंड यूनिट्स हैं, थ्री सिक्सटी डेज है, तो एवरेज कंजम्पशन पर डे कितनी आ गई? वन फिफ्टी। इसका मतलब वन फिफ्टी कास्टिंग आपकी यूज होती हैं डेली थ्री सिक्सटी डेज तक, ना उससे ज्यादा ना उससे कम, इवनली यानी इक्वल रहेगा, मैक्सिमम भी इतना, मिनिमम भी इतना, एवरेज भी इतना। ठीक है, The company estimates that it cost nine thousand to place a single purchase order, ordering cost आ गई, and about three hundred to carry one casting in inventory for one year. एक यूनिट को पर एनम रखने का खर्चा, कैरिंग कॉस्ट आ गई। ए आ गया, ओ आ गया, सी आ गया। बता रहे हैं कि जो हमारी कैरिंग कॉस्ट है वो थ्री हंड्रेड पर यूनिट है, और जरा देखो प्राइस कितना है एट हंड्रेड, एट हंड्रेड पे थ्री हंड्रेड रुपीज कैरिंग के लग जा रहे हैं, तो बहुत ज्यादा है। ये कितने परसेंट हो गया, three hundred divide by eight hundred percent, thirty seven point five percent carrying cost हो गई। तो बता रहे हैं कि हमारी कैरिंग कॉस्ट क्यों ज्यादा है। The high carrying cost result from the need to keep the casting in carefully controlled temperature. तो एक टेम्परेचर सेट करना पड़ता है, उसमें रखना पड़ता है, and humidity conditions, and from the high cost of insurance. इसका इंश्योरेंस चार्ज भी ज्यादा है, ये है वो है, ऐसा है वैसा है। मैं आपको बता दूं ये लाइन हमारे किसी काम की नहीं है। क्यों भाई? हमें carrying cost per unit per annum से मतलब है, थ्री हंड्रेड है, हमें क्या लेना देना, क्यों ज्यादा है क्यों कम है, हमें तो ये बताओ, हम आपको ये क्यों निकाल के बता देंगे। तो ये पूरी लाइन हमारे लिए इररेलिवेंट है इसमें। Okay, delivery from the foundry generally takes, generally शब्द का मतलब समझते हैं, जनरली या नॉर्मली या एवरेज। तो जनरली, नॉर्मली या एवरेज बेसिस पर हमारे पास जो डिलीवरी है वो सिक्स डेज में आ जाती है। तो हमारा जो जनरल या नॉर्मल लीड टाइम है वो सिक्स डेज है। ओके, सिक्स डेज हमारे पास लीड टाइम आ गया general. But it can take as much as ten days, maximum to maximum ten days लग सकते हैं। तो हमारे पास टेन डेज से ऊपर टाइम नहीं लगेगा, जनरली सिक्स डेज में सामान आ जाता है। Okay, the days of delivery time and percentage of their occurrence are shown in the following tabulation. इन्होंने यहां पर प्रोबेबिलिटी दी हुई है और कितने दिन में सामान आएगा वो बताया हुआ है। डिलीवरी टाइम <clears throat> सिक्स डेज में सामान आ जाएगा, इसकी प्रोबेबिलिटी है सेवेंटी फाइव परसेंट। सेवेंथ डे पे आएगा उसकी टेन परसेंट और एड ऑन हो जाएगी, ये ऐड होती चली जाएगी प्रोबेबिलिटी। एट डे पे आएगा इसकी फाइव परसेंट, नाइन्थ पे फाइव और टेंथ पे फाइव। ठीक है, ये हमारे पास इन्होंने प्रोबेबिलिटी दे दी, ये काम आएगी अभी। सबसे पहले कह रहे हैं compute the economic order quantity, ये तो चुटकियों का काम है, निकाल देते हैं, बच्चे वाली बात कर दी। सर आप तो कह रहे थे क्वेश्चन बहुत तगड़ा है, हमें तो इसमें ऐसा कुछ लगा नहीं। आ, अभी आपको मजेदार चीज मिलेगी इसमें, और आपका जो एक नॉलेज का लेवल है वो बहुत हाई होने वाला है इस क्वेश्चन के बाद। सबसे पहले कह रहे हैं ईओक्यू निकालिए, आ जाइए two A O divided by C under root two, annual requirement fifty four thousand, ordering cost कितनी nine thousand and carrying cost three hundred. Okay, two into fifty four thousand into nine thousand divide by three hundred under root eighteen hundred casting. Units भी लिख सकते हैं कास्टिंग की जगह, कोई दिक्कत नहीं है। ये हमारा ईओक्यू आ गया, इसमें एक परसेंट भी कोई दिक्कत नहीं है, ये बहुत ही बेसिक बात है।
ठीक है, नोट कर लो अभी, बहुत ही आसान है, बहुत सिंपल है, बड़ा मजेदार भी है। ठीक है, 1800 आ गया। अब जरा देखिए, ऐसी लाइन आपने अभी तक नहीं पढ़ी। Second, assume the company is willing to assume 15% risk of being out of stock. Company कह रही है कि हम 15% स्टॉक आउट का रिस्क लेने को तैयार हैं। What would be the safety stock? Safety stock company कितना रख रही है वो बताओ, और दूसरा री ऑर्डर पॉइंट यानी री ऑर्डर लेवल बताओ। तो ये रिस्क वाली कहानी, ये सब, ये हमें, हमें नहीं पता जी, ये सब हमने आज तक नहीं पढ़ा, ये सब क्या आ गया है। बहुत आसान है बच्चों, बहुत आसान। आ जाओ आराम से, अब हम इसकी अंडरस्टैंडिंग करेंगे। लिखेगा एक्स्ट्रा वर्किंग फॉर अंडरस्टैंडिंग, ये एग्जाम में नहीं करना आपको, ठीक है। इसे मैं ऊपर से बंद कर रहा हूं, जब हमारी अंडरस्टैंडिंग खत्म हो जाएगी उसे नीचे से बंद कर देंगे, उसके बाद फिर से आपका सॉल्यूशन शुरू हो जाएगा। इसको आपको नोट करना है, बहुत जरूरी है। इन्होंने हमें दे रखे हैं डिलीवरी टाइम डेज और नीचे दे रखी है परसेंटेज ऑफ अकरेंस या प्रोबेबिलिटी, एक ही बात है, ठीक है जी। 6 7 8 9 10 ये हमारे पास हो गए। 75%, 10%, 5%, 5%, 5%, ठीक है। अब आराम से समझना है इसको, इसे ऐसे ही पहले नोट करिए, फिर आराम से समझना है। इसके आगे जो लिखने वाले हैं वो मैं लिखूंगा, आप लोग नहीं लिखेंगे, ठीक है। इसके आगे सिर्फ आपको समझना है। देखो <clears throat> इसे नोट कर लो, फिर मैं बताऊंगा कि क्या लिखना है और कैसे लिखना है। आप लोग अभी लिखेंगे नहीं, फिर मैं लिखने का टाइम दूंगा आपको। सारा का सारा गेम यहीं पर है, ए टू जेड सारा का सारा गेम। देखो 6 डेज 75% चांस है कि सामान आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आपके पास सामान नहीं आएगा इसके 25% चांस है। अगर कोई कहता है कि मेरे पास 90% चांस है कि भाई मैं आज चैप्टर पूरा कर लूंगा, इसका मतलब 10% चांस है कि वो पूरा नहीं कर पाएगा, और पूरा नहीं कर पाएगा यही रिस्क होता है कि भाई पूरा नहीं हो पाया, ये रिस्क हो गया आपका। अब यहां पर देखिए कह रहे हैं स्टॉक आउट रिस्क, एक शब्द है स्टॉक आउट रिस्क। तो स्टॉक आउट का क्या मतलब होता है? स्टॉक आउट का मतलब है कि सप्लायर स्टोर में सामान भेजेगा, ठीक है, सिक्स डेज में सामान आ जाएगा, इसके चांस हैं 75%। इसका मतलब आप समझते हैं, इसका मतलब 25% चांस है कि स्टॉक नहीं आएगा, क्योंकि वो 10 5 5 5, 25% चांस है कि सिक्स डेज के बाद आएगा, यानी सेवेंथ पे, एट्थ पे, नाइन्थ पे, टेंथ पे, किसी में इन दिनों में कभी ना कभी आएगा। 25% रिस्क हो गया आपको। ओके, तो 75% आपका सामान आ जाएगा, लेकिन 25% चांस है कि सामान नहीं आएगा। अगर सामान नहीं आया तो आपका स्टॉक खत्म हो चुका होगा। स्टॉक खत्म हो गया तो इसी को कहते हैं स्टॉक आउट रिस्क। तो अगर आप सिक्स डेज पर फोन करते हैं या आप सिक्स डेज को लीड टाइम मानकर चलते हैं कि सिक्स डेज ही हमारा लीड टाइम है, सिक्स डेज का ही हम आरओएल मेंटेन करेंगे, तो अगर आप सिक्स डेज के हिसाब से आरओएल को डिजाइन करते हैं तो आपको 25% रिस्क है कि सामान नहीं आएगा। ओके, आप समझ रहे हैं रिस्क कैसे निकालना है? जितना आने के चांस हैं वो सेफ, और जितना ना आने के चांस हैं वो रिस्क। तो मैं यहां पर लिखता हूं सेफ, 75% आप सेफ हो, और सेफ का मतलब है सामान आ जाएगा। 75% चांस तो यहां आ जाएगा जी, कोई दिक्कत नहीं है। और रिस्क ऑफ स्टॉक आउट या फिर सामान नहीं आएगा वो कितना हुआ? 25% रिस्क है कि सामान नहीं आएगा। लिखना नहीं है आपको अभी। अब हमने ये सोचा कि अगर हम सिक्स डेज पहले फोन करें, यानी हम जब हमारे गोडाउन में, जब हमारे स्टोर में सिक्स डेज का स्टॉक हो, ये हमारा स्टोर, आराम से समझना बात को, हम तब सप्लायर को फोन करें तो बताइए अब क्या सिचुएशन है। अगर आप जब आपके गोडाउन में, स्टोर में सिक्स डेज का सामान है तब सप्लायर को फोन करते हैं तो आप 75% सेफ हैं, क्योंकि सामान सिक्स डेज में आ जाएगा, ये 75% चांस है, और 25% चांस है कि सामान नहीं आएगा, तो 25% चांस है कि आपका स्टॉक खत्म हो जाएगा, क्योंकि जब आपके गोडाउन में सिक्स डेज का स्टॉक था तब आपने फोन किया। अब हम एक दिन ऐड करते हैं। अब मुझे बताइए, अगर आप सेवन डेज का स्टॉक जब आपके गोडाउन में हो तब फोन करें तो क्या होगा। अब मुझे बताइए, सेवन डेज का स्टॉक आपके पास है तब आपने सप्लायर को फोन किया, अब मुझे बताइए क्या स्थिति होगी। सेवेंटी फाइव परसेंट चांस तो है सिक्स डे पर ही आ जाएगा, और बताइए सिक्स डे पे नहीं आया तो सेवेंथ पे आ जाएगा, उसके चांस कितने हैं, टेन परसेंट। अब मुझे बताइए आप कितने सेफ हो गए। आराम से बात को समझना, फिर से बोलता हूं, आपके गोडाउन में आराम से करते हैं, ये बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सिंपल सी बात है, लेकिन इसको समझना जरूरी है, लिखेंगे नहीं आप लोग। ये आपका स्टोर, आपके स्टोर में जब सिक्स डेज का स्टॉक था तब आपने फोन किया, ठीक है, तो सिक्स डेज के स्टॉक पे आपने फोन किया, अब सामान सिक्स डेज में आ जाएगा, इसके सेवेंटी फाइव परसेंट चांस हैं, लेकिन ट्वेंटी फाइव परसेंट चांस हैं कि आपका स्टॉक आउट होने वाला है, ठीक है, तो आप सेवेंटी फाइव परसेंट सेफ हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट अनसेफ है। ओके, अब मैं इसमें एक दिन ऐड कर रहा हूं, आराम से देखना, एक एक दिन ऐड करेंगे। अगर जब मेरे गोडाउन में सेवन डेज का सामान हो तब मैं सप्लायर को फोन करूं कि हेलो सप्लायर सामान भेज दो। अब बताइए सामान कब आएगा, सिक्स डे पर आ गया, seventy five percent safe. Six day पे नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है, सेवेंथ पे आ जाएगा, इसके चांस है टेन परसेंट। तो इसका मतलब एटी फाइव परसेंट चांस है कि सामान मेरे पास पहुंच जाएगा मेरा स्टॉक खत्म होने तक, या तो सिक्स डे पे आ जाएगा या फिर उससे अगले दिन। मेरे पास सेवन डेज का सामान है तो सेवेंटी फाइव परसेंट चांस तो सिक्स पे ही आ जाएगा, टेन परसेंट हो रहे हैं कि सेवेंथ पे आएगा, तो एटी फाइव परसेंट चांस है सामान आ जाएगा। अब मेरे को रिस्क कितना है, मेरे को फिफ्टीन परसेंट रिस्क है कि सामान नहीं आएगा, क्योंकि हो सकता है सामान एट्थ, नाइन्थ या टेंथ डे पर आए। ओके, अब नेक्स्ट आप लोग बताइए, अगर मेरे गोडाउन में, मेरे स्टोर में एट डेज की कंजम्पशन के बराबर सामान है और तब मैं सप्लायर को फोन करूं, हेलो सप्लायर मुझे सामान भेज दो, अब मुझे बताइए मैं कितना सेफ हूं, या तो सिक्स डे पे आ जाएगा या तो सेवेंथ डे पे आ जाएगा। सेवेंथ डे पे भी नहीं आया अगर तो एट्थ डे पे आ जाएगा, एक दिन बाद आ जाएगा, दिक्कत क्या है। एट्थ डे पे आने के चांस फाइव परसेंट, तो या तो सिक्स पे आ जाएगा या तो सेवन पे या एट्थ पे आ जाएगा। मेरा स्टॉक खत्म नहीं होगा क्योंकि मेरे पास एट डेज का स्टॉक रखा हुआ है। अब मुझे बताइए मैं कितना सेफ हो गया, नाइन्टी परसेंट सेफ हुआ आप, क्योंकि या तो सिक्स या तो सेवेंथ या फिर एट्थ पे आ जाएगा, तो आप यहां पर नाइन्टी परसेंट सेफ हैं। लेकिन अभी भी टेन परसेंट रिस्क है कि सामान नहीं आएगा क्योंकि नाइन्थ या टेंथ पे भी तो आ सकता है। एक और दिन बढ़ाते हैं, अब आप गेम समझ रहे होंगे।
अगर मेरे गोडाउन में नाइन डेज का स्टॉक है तो मुझे बताइए मैं कितना सेफ हूं? या तो सिक्स डे पे आ जाएगा seventy five percent safe, ten percent और सेफ हो गया, या तो सातवें दिन आ जाएगा, फाइव परसेंट और सेफ हो गया, एट्थ डे पे आ जाएगा, या फिर नाइन्थ डे पे आ जाएगा, फाइव परसेंट और सेफ हो गया मैं। अब मुझे बताइए कितने परसेंट आप सेफ हो कि आपका स्टॉक खत्म नहीं होगा, स्टॉक आउट नहीं होगा, क्योंकि या तो सिक्स पे आ जाएगा, या तो सेवेंथ पे, या तो एट्थ पे, या फिर नाइन्थ पे आ जाएगा। नाइन्थ तक आ गया तो आप सेफ हो, नाइन्टी फाइव परसेंट सेफ हो गए हम, और अब रिस्क रह गया फाइव परसेंट, पीछे का सब जुड़ता चला जाएगा। अच्छा, अगर आपके पास टेन डेज का स्टॉक है और आपने तब फोन किया कि भाई टेन डेज का स्टॉक है तब फोन किया, तो सामान सिक्स पे, सेवेंथ पे, एट्थ पे, नाइन्थ पे या लास्ट टू लास्ट टेंथ पे तो आ ही जाएगा, टेंथ से ज्यादा तो टाइम ही नहीं है। तो आपने टेंथ डे का और रख लिया तो फाइव परसेंट और सेफ हो गए, यानी अब आप हंड्रेड परसेंट सेफ हो कि सामान आपके पास आ जाएगा, स्टॉक आउट नहीं होगा। यानी या तो सिक्स पे आएगा, या तो सेवेंथ पे, या तो एट्थ पे, या तो नाइन्थ पे, या तो टेंथ पे। अल्टीमेटली टेन डेज के अंदर तो सामान पहुंचेगा ही पहुंचेगा, और टेन डेज का स्टॉक आपके पास है तो स्टॉक आउट हो ही नहीं सकता, रिस्क जीरो परसेंट। तो ये यहां पर चल रही है कहानी। अब जरा देखिए आराम से समझना, सिक्स डे पे सामान आएगा, सेवेंटी फाइव परसेंट चांस है, पच्चीस परसेंट रिस्क है। तो अगर आपके गोडाउन में छह दिन का स्टॉक है आप तो पच्चीस परसेंट रिस्क में चल रहे हो। अगर आपके गोडाउन में सेवन डेज का स्टॉक है तो फिर आप टेन परसेंट और सेफ हो गए, एटी फाइव परसेंट सेफ हो, अभी भी फिफ्टीन परसेंट रिस्क है। एट्थ डे पे आप फाइव परसेंट और सेफ हो जाते हो, अगर आप एट डेज का स्टॉक होल्ड करते हो तो और सेफ हो। अगर आप नाइन डेज का स्टॉक होल्ड करते हो तो नाइन्टी फाइव परसेंट सेफ हो, और अगर आप टेन डेज का स्टॉक होल्ड करते हो तो आप पूरी तरीके से सेफ हो। लिखना मत अभी, मुझे बताइए आर ओ एल वैसे होता क्या है? आर ओ एल होता है maximum consumption, maximum lead time. Maximum consumption one fifty unit daily है, इवन बेसिस पे चल रहा है। मैक्सिमम लीड टाइम टेन, तो आपका आर ओ एल फिफ्टीन हंड्रेड units होना चाहिए कायदे में, ठीक है। आपका मिनिमम स्टॉक कैसे निकलता था? मिनिमम स्टॉक लिखना मत, R O L minus average consumption, average lead time, fifteen hundred units का आपका आर ओ एल है, average consumption one fifty unit, average lead time six days, six days का एवरेज आपका आ गया। Fifteen hundred units minus nine hundred units, fifteen hundred minus nine hundred, six hundred units का आपका मिनिमम स्टॉक होना चाहिए। लिखना मत, यही हमारे पास आर ओ एल और मिनिमम स्टॉक का फॉर्मूला था। मिनिमम स्टॉक का क्या मतलब था? मिनिमम स्टॉक का मतलब था कि आपको कितना कम से कम स्टॉक मेंटेन करना चाहिए। सेफ्टी स्टॉक एक्चुअल है, कि कंपनी एक्चुअल में कितना स्टॉक मेंटेन कर रही है। अब देखो कंपनी 600 यूनिट मेंटेन करती है तो वेल एंड गुड, लेकिन कंपनी अगर रिस्क लेगी, आपका सजेशन ना मांगना यानी रिस्क लेना, तो कंपनी इससे कम भी स्टॉक मेंटेन कर सकती है। इस क्वेश्चन के अंदर कंपनी कह रही है कि हम 15% रिस्क लेने को तैयार हैं, तो अगर आप रिस्क ले रहे हो तो आप मिनिमम स्टॉक को फॉलो नहीं कर रहे और एक्चुअल क्वांटिटी ऑफ स्टॉक आपकी डिफरेंट होने वाली है। ठीक है, कायदे में करना क्या चाहिए कंपनी को? कायदे में 6 डेज की एवरेज कंजम्पशन है 150 यूनिट्स की, 6 डेज का स्टॉक तो हो गया ये 900 यूनिट्स, प्लस 4 डेज का कंपनी को रखना चाहिए सेफ्टी स्टॉक 150 यूनिट से 600 यूनिट्स। तो कंपनी अगर 6 डेज का एवरेज प्लस 4 डेज का प्रोविजन बना के चले तो 10 डेज का कंपनी के पास ओवरऑल स्टॉक हो जाएगा जब वो फोन करेगी, तो कंपनी पूरी तरीके से यहां पर सेफ हो जाती है। लेकिन अगर कंपनी रिस्क लेने वाली है तो 10 डेज का स्टॉक होल्ड नहीं करेगी, वो 4 डेज में 3 डेज 2 डेज कुछ भी रख सकती है। इसके ऊपर ये क्वेश्चन बना हुआ है। इसमें अब हमें आ जाइए, अब आप लोग पहले इतना नोट कर लीजिए और इसको हम यहां पर कर देते हैं बंद, फिर इसकी रिक्वायरमेंट पढ़ेंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल बेफिक्र रहो, बहुत मजे में समझ में आने वाला है, चुटकियों में क्वेश्चन खत्म होगा अभी। इसको आराम से लिख लो। अभी जब रिक्वायरमेंट पे जाएंगे तो आप खुद आंसर दोगे, मेरे को आंसर देने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आंसर आप बताओगे। इसे नोट करिए पहले आराम से, ठीक है, ये नोट करो आप। जल्दी से नोट कर लीजिए इसको, नोट कर लिया होगा सभी ने, ठीक है। अब आराम से जाकर क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट पढ़ते हैं, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। आओ, अब आप कहोगे अरे सर बस ये पॉइंट था इसके अंदर, सिर्फ ये प्रोबेबिलिटी आपको समझ में आनी चाहिए, बाकी क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। देखो फर्स्ट रिक्वायरमेंट हो गई, सेकंड रिक्वायरमेंट आराम से पढ़ते हैं। कह रहे हैं company assume the company is willing to assume 15% risk of being out of stock. अगर कंपनी ने सोच लिया कि 15% स्टॉक आउट हो जाए हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम इतना रिस्क लेने को तैयार हैं, तो कंपनी 15% रिस्क लेने को तैयार है।
कह रहे हैं सेफ्टी स्टॉक कितना होगा और रीऑर्डर पॉइंट कितना होगा, आरओएल कितना होगा और सेफ्टी स्टॉक कितना होगा। ठीक है, आ जाओ जरा। Point number B, assuming 15% risk of being out of stock. Reorder point का फॉर्मूला हमारे पास होता है, ये सेफ्टी स्टॉक वाला क्वेश्चन है तो सेकंड वाला formula, maximum consumption maximum lead time में कोई रिस्क नहीं होता। जो फर्स्ट फॉर्मूला है maximum consumption maximum lead time, वहां कोई रिस्क नहीं होता, वो सेफ गेम है। यहां पर है कि कंपनी रिस्क लेने को तैयार है तो सेकंड वाला फॉर्मूला लगेगा, average consumption multiply by average lead time plus safety stock. Average consumption कितनी है आपकी, 150 यूनिट पर डे। मैं यहां पर 54,000 डिवाइडेड बाई 360 डेज, तो 150 यूनिट पर डे की आपकी कंजम्पशन आ गई एवरेज। लीड टाइम कितना है, एवरेज 6 डेज। क्वेश्चन ने कहा है जनरली टेक्स 6 डेज, यानी जो नॉर्मल लीड टाइम या एवरेज लीड टाइम है वो 6 डेज है, प्लस हमें सेफ्टी स्टॉक रखना है। सेफ्टी स्टॉक आप डिसाइड करेंगे आपको कितना रखना है। सेफ्टी स्टॉक आप रख सकते हैं 0 day, 1 day, 2 day, 3 day और 4 डेज। मैं सारे के सारे अभी आपको मैच करवाऊंगा। यहां पर लिखेगा safety stock equals to maximum lead time minus average lead time multiply by raw material consumption per day, consumption per day. ठीक है, आराम से समझेंगे, इसे नोट कर लीजिए, ऐसे ही नोट करके छोड़ दीजिएगा। ओके, बहुत बढ़िया।
एक मिनट में पूरा खेल खत्म होने वाला है इस क्वेश्चन का, पूरा खेल खत्म। देखिएगा ऊपर एक्स्ट्रा वर्किंग करिए आपने, यहां पर सिक्स डे लिखा हुआ है, ये है एवरेज। एवरेज सिक्स डेज में सामान आ जाता है, ठीक है। और ये सारे हैं सेफ्टी स्टॉक ऑप्शंस, कितना सेफ्टी स्टॉक आपको रखना है। <clears throat> सबसे पहले देखो सिक्स डेज का तो हमें रखना ही पड़ेगा, average consumption average lead time तो हमें रखना ही पड़ेगा। ये reorder point, average consumption average lead time, तो सिक्स डेज का सामान तो आपको रखना ही रखना पड़ेगा, इससे आप नहीं बच सकते, ये तो मिनिमम है, इसका क्वेश्चन हो सकता है। प्लस सेफ्टी स्टॉक कितना रखना है वो कंपनी को डिसाइड करना है। अब आप कंपनी का मैनेजमेंट हैं, आपको डिसाइड करना है, जितना ज्यादा रिस्क लोगे उतना कम सेफ्टी स्टॉक रखोगे, जितना ज्यादा सेफ्टी स्टॉक रखोगे उतना कम रिस्क रहेगा। सेफ्टी स्टॉक आपके रिस्क को एलिमिनेट करता है कि कभी आपका स्टॉक आउट हो जाए, तो स्टॉक आउट होने के रिस्क को एलिमिनेट कर देंगे हम, ठीक है। बात अभी कुछ पल्ले नहीं पड़ेगी, सब ऊपर से बाउंस मार रहा होगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सब जितनी भी बाउंसिंग है सब वापस आएगी। आराम से देखना, मैं कुछ लिखवा नहीं रहा, सिर्फ बात को समझने की जरूरत है। Average consumption average lead time आपके पास आ चुका है सिक्स डेज। अब आपको कितना सेफ्टी स्टॉक रखना है कितना नहीं रखना है ये हम लोगों को यहां पर डिसाइड करना है। जी डिसाइड करते हैं, आराम से सुनना, ऑप्शन दे रहा हूं। जीरो डेज का सेफ्टी स्टॉक रखो, यानी सिक्स डेज की कंजम्पशन तो आपकी है ही है, average consumption average lead time. Six days के अलावा कोई सेफ्टी स्टॉक मत रखो, तो आपके ऊपर 25% रिस्क रहेगा, क्योंकि सिक्स डेज में सामान आने के चांस 75% है। 25% रिस्क पर रहोगे अगर एक भी दिन का सेफ्टी स्टॉक नहीं रखोगे तो। सेवेंथ एट्थ नाइन्थ टेंथ कभी भी आएगा तो स्टॉक आउट, ठीक है। एक दिन का सेफ्टी स्टॉक रख लेते हैं, अगर एक दिन का सेफ्टी स्टॉक रखोगे तो इसका मतलब सिक्स डेज तो हो गए, प्लस एक दिन का आपके पास और हो गया रिजर्व में। Average consumption average lead time six days का आ गया और एक दिन रिजर्व का आपने रख लिया सेफ्टी स्टॉक में, ठीक है। तो आपने एक दिन का फालतू स्टॉक रख लिया, वन डे का सेफ्टी स्टॉक रख लिया। ऐसी सिचुएशन में आप 85% सेफ हो और 15% आपको रिस्क है। 15% रिस्क है कि स्टॉक आउट हो सकता है, क्योंकि एट्थ नाइन्थ या टेंथ डे पे भी तो आ सकता है, <clears throat> ठीक है।
अगर आप टू डेज का सेफ्टी स्टॉक रखते हो, यानी सिक्स सेफ्टी स्टॉक हमेशा एवरेज के ऊपर चल रहा है, सिक्स डेज से एक्स्ट्रा कितना रखते हो, तो सिक्स डेज से एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं रखते, ट्वेंटी फाइव परसेंट रिस्क में रहोगे। एक दिन का रख लेते हैं जी, फिफ्टीन परसेंट रिस्क में रहोगे। दो दिन का रख लेते हैं, यानी अब एट्थ डे और सेवेंथ डे दोनों का आ गया, दो दिन का सेफ्टी स्टॉक हो गया, सिक्स के ऊपर चलेगा सेफ्टी स्टॉक। सेफ्टी स्टॉक हमेशा एवरेज के ऊपर चलेगा, तो सिक्स के ऊपर आ गए सेवेंथ और एट, दो दिन आपने और रख लिए, रिजर्व में रख लिया दो दिन का स्टॉक, तो आप नाइन्टी परसेंट सेफ हो गए। जितना सेफ्टी स्टॉक रखते जाओगे उतने सेफ होते जाओगे। जैसे ही आपने सेफ्टी स्टॉक बढ़ाया रिस्क खत्म। अब बताइए नाइन्टी परसेंट हो गया, अब टेन परसेंट रिस्क में हो आप अभी भी। ओके, एक दिन का और बढ़ाते हैं, तीन दिन का सेफ्टी स्टॉक रखते हैं। अगर तीन दिन का सेफ्टी स्टॉक रखोगे तो सेवेंथ एट्थ नाइन्थ, तीन दिन का सेफ्टी स्टॉक आ गया, सारा का सारा सेफ्टी स्टॉक चलेगा सिक्स के ऊपर। सिक्स के ऊपर क्यों? क्योंकि रीऑर्डर पॉइंट में average consumption average lead time में सिक्स डेज तो आ चुके हैं, ये तो हम पे है ही है, इसको हम इग्नोर ही नहीं कर सकते, पॉसिबल ही नहीं है। इसके अलावा कितना रखना है वो क्वेश्चन है। तो जीरो डेज का रखोगे ट्वेंटी फाइव परसेंट रिस्क, एक दिन का रखोगे फिफ्टीन परसेंट रिस्क, दो दिन का रखोगे टेन परसेंट रिस्क में रहोगे। अगर तीन दिन का रख लिया सेवेंथ एट्थ नाइन्थ तो पांच परसेंट रिस्क बचा बस। और मजेदार बात, अगर चार दिन का रख लिया आपने सेफ्टी स्टॉक यानी टेंथ डे, तो फोर डेज का ही तो रखना चाहिए कायदे में, तो आप पे कोई रिस्क ही नहीं है, हंड्रेड परसेंट सेफ हो गए। तो आप अगर फोर डेज का सेफ्टी स्टॉक रखते हैं तो आपके ऊपर कोई भी रिस्क नहीं है। और यही तो हमारा सजेशन है। अगर पूछा जाए कि मिनिमम स्टॉक कितना है तो मैं कहूंगा मिनिमम स्टॉक है फोर डेज, क्योंकि फोर डेज का रखने के बाद आप रिस्क से बाहर आ जाते हैं। लेकिन कंपनी आपकी बात मानेगी या नहीं मानेगी ये कंपनी का डिसीजन है। कंपनी कहती है हाँ जी हम जीरो परसेंट रिस्क पे रहेंगे तो चार दिन का सेफ्टी स्टॉक रखो, हम फाइव परसेंट रिस्क लेंगे तो तीन दिन का सेफ्टी स्टॉक रखो, हम टेन परसेंट रिस्क लेंगे तो दो दिन का सेफ्टी स्टॉक रखो, हम फिफ्टीन परसेंट रिस्क लेंगे तो एक दिन का सेफ्टी स्टॉक रखो, हम ट्वेंटी फाइव परसेंट रिस्क लेने को तैयार हैं तो सेफ्टी स्टॉक रखो ही मत, जीरो दिन का सेफ्टी स्टॉक रखो। ओके सर, बात समझ में आ रही है? सेफ्टी स्टॉक किस कैसे डिसाइड होगा कि आखिर आप कितना रिस्क लेने के लिए तैयार हैं। Higher the safety stock lower the risk, ये है पूरी कहानी। तो ऊपर एवरेज और सेफ्टी स्टॉक ऑप्शंस लिख लो आप, ठीक है। ओके, यहां पर आते हैं, अब मुझे बताइए सेफ्टी स्टॉक कैसे निकालें। कंपनी कह रही है हम 15% रिस्क लेने को तैयार हैं, तो मुझे बताइए 15% रिस्क कब होगा? <clears throat> जब आप 85% सेफ होगे। ये हमने टेबल बना ली थी, ठीक है। अब मुझे बताइए आप 15% रिस्क लेने को तैयार हैं, 85% आप सेफ रहना चाहते हैं, तो आप सेवेंथ डे को यानी एक दिन को सेफ्टी स्टॉक रखेंगे। एक दिन का सेफ्टी स्टॉक रखना है सिर्फ। यहां पर अब हम कैसे दिखाएंगे? अगर आप 15% रिस्क लेना चाहते हो तो आपका मैक्सिमम लीड टाइम होगा 7 डेज। क्यों भाई 7 डेज क्यों? मैक्सिमम लीड टाइम तो 10 डेज है। रिस्क डिसाइड करेगा आप मैक्सिमम क्या मान रहे हैं। इसका मतलब आप ये सोच रहे हो कि 7 डेज से ज्यादा कभी लगेंगे ही नहीं, तभी तो आप सिर्फ एक दिन का सेफ्टी स्टॉक रखने को तैयार हो। तो मैक्सिमम लीड टाइम यहां पर 7 डे और एवरेज लीड टाइम 6 डेज। एक दिन का सेफ्टी स्टॉक आप रखेंगे 150 यूनिट्स, तो आपके पास आ गया सेफ्टी स्टॉक 150 यूनिट्स। यहां पर भी आ गया 150 यूनिट्स। आपका रीऑर्डर लेवल आ गया ये 900 प्लस 150, 900 प्लस 150, 1050 यूनिट्स। ओके, आराम से इसको ऐसे ही नोट कर लीजिए। फिर इसके नीचे हम लिखेंगे अंडरस्टैंडिंग। एवरेज कंजम्पशन यानी 6 डेज का स्टॉक तो होगा ही होगा, उसके अलावा ऐसे ही लिखना बिल्कुल याद रहेगा, सेफ्टी स्टॉक रखना है एज पर रिस्क एक्सेप्टेंस। रिस्क की एक्सेप्टेंस जितनी ज्यादा होगी उस हिसाब से आप सेफ्टी स्टॉक रखोगे। 25% रिस्क इक्वल्स टू या means no safety stock. 15% risk, 1 day safety stock.
Ten percent risk, two days safety stock, five percent risk, three days safety stock, zero percent risk, four days safety stock. और ये जो जीरो परसेंट रिस्क और फोर डेज सेफ्टी स्टॉक है, इट इज मिनिमम और सजेस्टेड स्टॉक लेवल ऑल्सो। यही मिनिमम स्टॉक या फिर सजेस्टेड स्टॉक लेवल था जो हमने पढ़ा था। तो आपको समझ में आया कि मिनिमम स्टॉक और सेफ्टी स्टॉक में क्या फर्क है? इट इज मिनिमम और मिनिमम स्टॉक लेवल और सजेस्टेड स्टॉक लेवल। ठीक है, तो मिनिमम स्टॉक लेवल का मतलब है चार दिन का स्टॉक रखो, सेफ रहो, और सेफ्टी स्टॉक का मतलब है कि कंपनी डिसाइड करेगी पच्चीस परसेंट रिस्क, फिफ्टीन, टेन, फाइव, कितना परसेंट रिस्क लेना है अकॉर्डिंगली वो अपने पास रखेगी। ठीक है, पहले पॉइंट में था कि भाई हम फिफ्टीन परसेंट रिस्क लेना चाहते हैं, इसे एज इट इज नोट करिए। उसके बाद में अब इसका जो सेकंड के आगे वाला पार्ट है वो आप लोग सोल्व करेंगे। थर्ड पार्ट में फिर से रिस्क लेने के लिए तैयार हैं, थर्ड पार्ट में फिर से रिस्क लेने के लिए तैयार हैं, आप लोग बताएंगे अब सेफ्टी स्टॉक कितना रखा जाएगा। मजेदार क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। अब बताइए जिस बच्चे ने ये नहीं पढ़ा हुआ वो कैसा एग्जाम में करेगा। और आपको एक बात बता दूं, कुछ बच्चों को ऐसा लग रहा होगा कि अभी समझ में नहीं आ रहा, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, इसको दोबारा से देखेंगे आप लोग, समझ में आ जाएगा पूरा। और पहले ये क्वेश्चन पूरा हो जाने दो, क्वेश्चन पूरा होने के बाद में पी वाई क्यू नाइन इसका कॉपी पेस्ट है, वो होमवर्क में दिया है, वो करना। फिर भी समझ में ना आए तो एक बार दोबारा से देख लेना। वैसे ऐसा कभी हुआ नहीं कि किसी बच्चे को समझ में ना आए, फिर भी बीच में लगता है थोड़ा बहुत, तो घबराने की जरूरत नहीं है, आ जाएगा समझ में। थोड़ा सा यूनिक टाइप है ना, तो इसलिए बच्चे कई बार उनको लगता है कि पता नहीं सर समझ में नहीं आ पा रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, आ जाएगा समझ में। ठीक है, ये हमारे पास आ गया। अब आराम से देखो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट नंबर थ्री, अब आप लोग कर लोगे हंड्रेड परसेंट गारंटी ले रहा हूं मैं।
Assume the company is willing to assume five percent risk of stock out. Company कह रही है हम पांच परसेंट रिस्क ले सकते हैं बस। अब मुझे बताओ कंपनी अगर फाइव परसेंट रिस्क लेने को तैयार है तो कितने दिन का सेफ्टी स्टॉक रखना होगा? तीन दिन का। कैसे? यहां सेफ्टी लिख रहा हूं, आप एग्जाम में क्या करेंगे, एग्जाम में आपको कोई टेबल वेबल नहीं बनानी, जैसे हमने टेबल बनाई है ना वो अंडरस्टैंडिंग के लिए। यहां तो आप एक मिनट में समझ जाएंगे कि कितना रिस्क है। सेवेंटी फाइव परसेंट सेफ है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट रिस्क है तो सिक्स डेज पे ही रहो, टेन और जोड़ दो एटी फाइव हो गए, या फिर कह दो कि टेन परसेंट रिस्क कम हो गया, फिफ्टीन परसेंट बचा रिस्क, फाइव परसेंट और कम करो टेन परसेंट बचा यहाँ पर, यहाँ फाइव परसेंट और कम करो फाइव परसेंट बचा यहाँ पर, यहाँ जीरो परसेंट। ठीक है, सिक्स डेज तक का तो मैंडेटरी है, उसके आगे सेफ्टी स्टॉक ऑप्शंस हैं। तो जब कह रहा था फिफ्टीन परसेंट रिस्क लेने को तैयार हूं तो इसका मतलब एक दिन का सेफ्टी स्टॉक रखने को तैयार है। अब कह रहे हैं फाइव परसेंट रिस्क लेने को तैयार हूं तो इसका मतलब नाइन्थ डे तक, तो सेवेंथ एट्थ नाइन्थ, तीन दिन का सेफ्टी स्टॉक रखना पड़ेगा। अच्छा, इसी के नीचे मैं और क्वेश्चन बनाता हूं। कंपनी कह रही है जीरो परसेंट रिस्क लेने को तैयार है तो seventh eighth ninth tenth four days का सेफ्टी स्टॉक रखो। अच्छा, कंपनी कह रही है टेन परसेंट रिस्क लेने को तैयार है तो बताइए सेवेंथ और एट्थ दो दिन का सेफ्टी स्टॉक रखो। जितना क्वेश्चन बोलता जाए कि रिस्क लेने को तैयार है अकॉर्डिंगली सेफ्टी स्टॉक डिसाइड होगा। अब फाइव परसेंट रिस्क लेने को तैयार है कंपनी, फिर सेफ्टी स्टॉक और रीऑर्डर पॉइंट बताना है आपको। आ जाइए, अब फाइव परसेंट वाला करते हैं, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा फाइव परसेंट वाला करते के साथ। जी <clears throat> लिखिएगा, assuming a five percent risk of being out of stock. ठीक है जी, कोई टेबल वेबल नहीं बनानी वहां पे। वहां क्वेश्चन कैसे चलेगा देखो, वहां सबसे पहले ईओक्यू निकालोगे, अभी जब होमवर्क में करोगे सीधे ईओक्यू निकालना, कोई टेबल नहीं बनानी, टेबल में देख के सिर्फ ऑब्जर्व कर लेना है, चाहो तो पेन से उस पर लिख लेना, ये टेबल वेबल में टाइम खराब नहीं करना, एक मिनट में समझ में आ जाएगा। सिंपल है, seventy five plus eight ten eighty five ninety ninety five hundred, खत्म कहानी। इसमें क्या है, बस बात समझ में आनी चाहिए थी। फिर जैसे फिफ्टीन परसेंट रिस्क वाला आ गया, ये आपका यहां पर आ गया, कोई अंडरस्टैंडिंग वगैरह नहीं। अब सीधे आ जाइए, सबसे पहले पूछा है सेफ्टी स्टॉक। सेफ्टी स्टॉक में फॉर्मूला आपको क्या लिखना है, मैक्सिमम लीड टाइम, और लीड टाइम डिसाइड होगा आपने कितना रिस्क लिया है उससे। तो यहां पर जो मैक्सिमम लीड टाइम आपका आने वाला है minus average lead time multiply by consumption per day.
मैक्सिमम लीड टाइम अब फाइव परसेंट रिस्क ले रहे हो तो नाइन डेज, ये सोच रहे हैं नाइन डेज में सामान आ जाएगा। फाइव परसेंट रिस्क लेने का मतलब है नाइन डेज मान के चल रहे हैं मैक्सिमम, कि इससे ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। अच्छा, जीरो परसेंट रिस्क होता तो मैक्सिमम लीड टाइम टेन होता, टेन परसेंट रिस्क होता तो lead time maximum eight days. तो यहां पर जो मैक्सिमम लीड टाइम है वो रिस्क के हिसाब से डिसाइड होगा। सिक्स डेज आपका एवरेज, तो तीन दिन का स्टॉक हो गया। वैसे सीधी बात ही बोल सकते हो कि seventh eighth ninth three days का सेफ्टी स्टॉक रखेंगे। Consumption per day one fifty units है, आ जाइए, ये हो गया फोर फिफ्टी यूनिट का सेफ्टी स्टॉक रख लो आप, ठीक। अब हमारा रीऑर्डर पॉइंट क्या बनेगा? Reorder point average consumption average lead time plus safety stock. बच्चे दिमाग में आ सकता है सर मैक्सिमम वाला क्यों नहीं ले रहे? <clears throat> जब भी कंपनी रिस्क के लिए तैयार है तो वो R O L maximum into maximum वाला नहीं लेगी। एक मिनट के लिए रुक जाइए, दिमाग में ये डाउट आ सकता है आपके बाद में भी। जब भी कंपनी मैक्सिमम इंटू मैक्सिमम लेती है, maximum consumption maximum lead time, तो वो सेफ हो जाती है हंड्रेड परसेंट। तो अगर कंपनी कभी भी बोल रही है हम रिस्क लेने को तैयार हैं, it means वो आर ओ एल कौन सा यूज कर रहे हैं, average consumption average lead time plus safety stock. और सेफ्टी स्टॉक कैसे निकलेगा? जितना आप रिस्क ले रहे हो उसके अकॉर्डिंगली डेज डिसाइड होंगे कि मैक्सिमम लीड टाइम अब आप नौ दिन मान रहे हो, फाइव परसेंट रिस्क ले रहे हो यानी आप ये मान रहे हो नाइन डेज पर सामान आ जाता है। अच्छा, जब आपने फिफ्टीन परसेंट रिस्क लिया था इसका मतलब आप ये मान रहे थे सेवेंथ डे पर मैक्सिमम सामान आ जाएगा, तभी तो आप रिस्क ले रहे हो। ओके, यहां पर अब आपके पास आ गया फाइव परसेंट रिस्क है तो इसका मतलब नाइन्थ डे पे सामान आ जाएगा। ओके, थ्री डेज का सेफ्टी स्टॉक हो गया, सिक्स डे तो ओके नॉर्मल है। अब यहां पर six days one fifty unit, average consumption average lead time nine hundred unit तो ये हो गई, और सेफ्टी स्टॉक फोर फिफ्टी यूनिट्स का आप सेफ्टी स्टॉक रख रहे हो थ्री डेज वाला। आपका reorder point nine hundred plus four fifty, thirteen fifty units या कास्टिंग। ओके, लाजवाब क्वेश्चन, मस्त एकदम, नोट कर लीजिए इसको।
स्टडी मटेरियल का बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, रिक्वायरमेंट नंबर फोर। अब कुछ नहीं है, अब क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा। हम्म, requirement number four, assume five percent stock out risk, यानी थर्ड पॉइंट में ही फाइव परसेंट था, उसी को पकड़ के चल रहे हैं। What would be the total cost of ordering and carrying inventory for one year. Ordering और कैरिंग कॉस्ट आपको बतानी है अगर फाइव परसेंट रिस्क लेते हैं तो। ठीक है जी। Annual ordering and carrying cost, annual ordering and carrying cost at five percent risk. Ordering cost A divide by R O Q multiply by O, fifty four thousand है एनुअल रिक्वायरमेंट। आर ओ क्यू आपका एटीन हंड्रेड यूनिट है। सबसे पहला पॉइंट यही था, क्वेश्चन ने पॉइंट नंबर वन में निकलवाया था ई ओ क्यू, तो एटीन हंड्रेड यूनिट्स मंगवाते हैं हम हर बार। एक ऑर्डर की कॉस्ट है हमारी nine thousand, fifty four thousand divide by eighteen hundred, number of order हो गए thirty, multiply by nine thousand, two lakh seventy thousand तो ऑर्डरिंग का खर्चा आएगा हमारा पूरे साल में। एटीन हंड्रेड एटीन हंड्रेड करके मंगवाएंगे। अब वही पुराना पैटर्न चालू हो गया, वो सारी कहानी खत्म हो गई। और कैरिंग कॉस्ट सेफ्टी स्टॉक वाला क्वेश्चन है, तो half of R O Q into C plus safety stock multiply by C. Half of R O Q eighteen hundred unit, carrying cost है three hundred, plus safety stock five percent risk वाले में सेफ्टी स्टॉक कितना था, फाइव परसेंट रिस्क वाले में सेफ्टी स्टॉक था फोर फिफ्टी यूनिट, तो आप फोर फिफ्टी यूनिट का सेफ्टी स्टॉक मेंटेन कर रहे होगे, उनकी कैरिंग कॉस्ट और लगेगी three hundred. Eighteen hundred divide by two multiply by three hundred and four fifty multiply by three hundred, four lakh five thousand आपकी कैरिंग कॉस्ट लगेगी। Total cost two seventy plus four lakh five thousand, six lakh seventy five thousand. Ordering और कैरिंग कॉस्ट हमसे इन्होंने निकलवाई थी, वो हमने इनको निकाल कर दे दी। अब कह रहे हैं कि नहीं अभी हम मानेंगे नहीं, पहले ईओक्यू निकलवा लिया, उसके बाद में 15% रिस्क हो तो बताओ कितना सेफ्टी स्टॉक और रीऑर्डर लेवल होगा। फिर कह रहे हैं 5% रिस्क हो तो बताओ कितना सेफ्टी स्टॉक और ऑर्डर लेवल होगा। फिर कह रहे हैं अच्छा 5% स्टॉक आउट हो तो बताओ ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट कितनी होगी। अब एक पॉइंट और पूछ रहे हैं, अरे भाई कहीं तो थम जाओ, बच्चे को मारोगे क्या? ये तो बच्चे की जान लेने पर आ गए। स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है, एग्जाम में भी आया हुआ है। अच्छा एग्जाम में मैक्सिमम कितने नंबर का आएगा? टेन मार्क्स से ऊपर का तो क्वेश्चन ही नहीं है, तो ये क्वेश्चन टेन मार्क्स में आएगा। तो भाई सर ये तो थोड़ा बड़ा क्वेश्चन हो जाएगा। नहीं होगा बड़ा, कैसे नहीं होगा? अभी जब आप इसका पीवाईक्यू करोगे ना सेम, तो मैंने आपको पहले ही बोला था टेन मिनट से ऊपर आपको नहीं लगेंगे, पूरा पीवाईक्यू खत्म हो जाएगा। तो आप देखना कि आपकी स्पीड कितनी बढ़ जाती है। हाँ जी आ जाओ फिफ्थ पॉइंट। हद कर रहे हैं वैसे ये। पहले ईओक्यू निकालो, 15% पे सेफ्टी स्टॉक आरओएल, फिर 5% पे निकालो, फिर 5% पे ऑर्डरिंग कैरिंग कॉस्ट निकालो, यहां तक तो ठीक था। फिर और आगे भी पूछ रहे हो, यार थम जाओ, कहीं तो रुक जाओ, बच्चे को जीने दो। चलो खैर फिफ्थ, अच्छा है बिल्कुल फिफ्थ पॉइंट बिल्कुल बेकार है। क्या कह रहे हैं? Refer to original data, assume that using process re-engineering the company reduce its cost of placing purchase order to 600। पहले आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट 9000 थी, अब कह रहे हैं वो 600 हो जाएगी। In addition, company estimate when the waste and inefficiency caused by inventory are considered, true cost of carrying a unit in stock 720, carrying cost 720। तो पहले ये 9000 था, अब 600 कर दिया, ये 300 था उसको 720 कर दिया। ठीक है जी, कोई बात नहीं, बदल दिया। अब बताओ आगे क्या करना है। कह रहे हैं ईओक्यू निकाल दो फिर से। अरे भाई ठीक है, कोई बात नहीं, क्या कर सकते हैं। फिफ्थ का A point, EOQ two A O divided by C under root two fifty four thousand. Ordering cost अब इन्होंने कर दी कि भैया ऑर्डरिंग कॉस्ट हमारी बदल गई, कितनी कर दी थी बदल के 600, और कैरिंग कॉस्ट कर दी 720। Two into fifty four thousand into six hundred divide by seven twenty under root. लो जी 300 कास्टिंग आ गया ईओक्यू, पहले 1800 आ रहा था। कह रहे हैं तो आपने बहुत अच्छा काम करा, कुछ और भी पूछना है हमें आपसे। Point number B, last point है, लास्ट पॉइंट है। हाँ जी जी, ईओक्यू आ गया, लास्ट पॉइंट। How frequently यानी कितने दिन में would the company be placing an order as compare to old policy. तो आप अब कितने दिन में ऑर्डर देंगे, ठीक है। Comparison between Old and new order frequency. देखिएगा पहले आप 360 डेज में number of orders existing old, तो एग्जिस्टिंग में आप 300 यूनिट मंगवा रहे हो, 54,000 डिवाइड बाई 300, 54,000 डिवाइड बाई 300 आपको 180 ऑर्डर्स देने पड़ेंगे। और पहले आप 1800 यूनिट्स मंगवाते थे तो आप 30 ऑर्डर्स दिया करते थे, ठीक है। फ्रीक्वेंसी एग्जिस्टिंग 360 डेज में 180 ऑर्डर देने, यानी हर दो दिन पर आप ऑर्डर देते हैं, आपको हर सेकंड डे पर ऑर्डर देना पड़ेगा। ओल्ड 360 डेज में 30 ऑर्डर देते थे, तो आपको पहले 12 डेज में ऑर्डर देते थे, अब आप 2 डेज में ऑर्डर प्लेस करते हैं। <clears throat> एग्जिस्टिंग और ओल्ड के अंदर फ्रीक्वेंसी का चेंज मांगा था, तो फ्रीक्वेंसी होता है कि कितने दिन में आप ऑर्डर प्लेस करते हो। तो अभी 180 ऑर्डर दे रहे हो, पहले 30 ऑर्डर दे रहे थे। डेज के हिसाब से निकाला तो अभी हर दो दिन में ऑर्डर देना है, पहले 12 दिन में ऑर्डर देना पड़ता था। तो पहले हर 12 दिन के बाद ऑर्डर था, अब 2 दिन के बाद ऑर्डर है। लाइन लिखेंगे, under new purchase policy company has to place order in every second day in comparison of old policy that is 12 day. तो पहले 12 डेज में ऑर्डर होता था और अब हर दो दिन में आपको ऑर्डर देना पड़ेगा, ठीक है। वाइंडिंग अप कर रहे हैं आज का।
क्वेश्चन बहुत आसान है, जब आप इसका पी वाई क्यू नाइन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि बस एक बार जो प्रोबेबिलिटी समझनी थी वो समझ जाते तो आपको स्टॉक लेवल का आइडिया हो जाता कि सेफ्टी स्टॉक कितना रखना है, रीऑर्डर लेवल कितना रखना है। तो सेफ्टी स्टॉक, रीऑर्डर लेवल, ये चीज़ हमसे इसकी जो अंडरस्टैंडिंग इस क्वेश्चन के अंदर बनती है वो किसी और के अंदर नहीं बनती। आप एक ही बार इसकी प्रैक्टिस करेंगे जैसे पी वाई क्यू नाइन की, आपका कॉन्फिडेंस एकदम से बूस्ट कर जाएगा। लेकिन ब्रेक लेके करना, एकदम क्लास के बाद मत करना, तो थोड़ा सा ब्रेक डालना आधे घंटे का आराम से, उसके बाद में आराम से क्वेश्चन करना। हंड्रेड एंड वन परसेंट आप इस क्वेश्चन को उड़ा के रख दोगे, मेरी गारंटी है। पी वाई क्यू नाइन होमवर्क में आपके पास रहेगा। जो फिगर है पी वाई क्यू नाइन की, बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, होमवर्क में मैं उसको लिखवा चुका हूं पहले ही। पी वाई क्यू नाइन और ये सेम है, तो यही क्वेश्चन स्टडी मैट में भी है, पूरा कॉपी पेस्ट वही क्वेश्चन है, six seven eight nine day, figure same है, फिगर भी सेम है, रिक्वायरमेंट भी सेम है। तो जब पहले आया तो नाइन मार्क्स में आया था, जो कि गलत है, टेन मार्क्स का क्वेश्चन होना चाहिए, और इतना बड़ा क्वेश्चन आया ये जरूरी भी नहीं है, आ गया तो कोई बात नहीं, करना पड़ेगा, और अच्छे क्वेश्चन में से एक है। तो पी वाई क्यू नाइन होमवर्क में इसे करो, ब्रेक लेके करना, और अब आपको एक कॉन्फिडेंस लेवल अलग ही मिलेगा। ये one of the best question है जो मेरे को बहुत ज्यादा पसंद है कि हाँ क्वेश्चन का लेवल बहुत ज्यादा हाई है, बढ़िया है, एक ही बार एग्जाम में आया है, दोबारा से भी एग्जाम में आ सकता है। तो ये सारे क्वेश्चन जो आज आपको करवाए हैं, जो होमवर्क दिया है, वो करके आप लोग कल मिलिएगा। अब हमारी जो नेक्स्ट क्लास के अंदर टॉपिक्स हैं वो छोटे छोटे से बच्चा बच्चा टॉपिक बचे हुए हैं, बिल्कुल बच्चे बच्चे टॉपिक, तो वो टॉपिक्स हम लोग नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट करेंगे। यहाँ तक का बहुत इंपॉर्टेंट था जो भी आपने आज तक किया, इस पूरे को एक बार रिवाइज करके फिर आप नेक्स्ट लेक्चर देखें तो आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि अब आगे बहुत छोटे छोटे से पॉइंट हैं, कोई खास मजेदारी वाली बात नहीं है, छोटे छोटे पॉइंट मिलेंगे और बहुत जल्दी जल्दी हमारा निपटेगा। ओके जी, सबको टाटा बाय बाय।